असलाम अलेकुम जी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Python के अंदर Pandas Library को यूज करते हुए different tips and tricks को कैसे utilize करना है और ये tips and tricks वो tips and tricks हैं जो data science के अंदर बहत ही मजे हुए खिलाडी जो होते हैं वो utilize करते हैं जब भी किसी data को use करते हुए analyze करके उसमें से insights निगाल के किसी company को देनी होती है तो ये tips and tricks की list जो है आपके सामने हाजर है अब इसको मैं थोड़ा सो zoom in कर लेता हूँ ताके सबी को easily नज़र आए और हम इस पे काम करना start कर देते हैं सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे कि हम इसके अंदर अपनी एक ipynb file को बनाना start करेंगे ठीक है तो ipynb file कैसे बनानी है उसके बारे में पहले बात करते है अभी हमने यह जो file बनाई है इसके अंदर सबसे पहला काम यह होगा कि how to see कि आपने python का variant कौन से install की है या pandas का variant कौन से install की है specifically तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा यहां पर एक में markdown का code बनाता हूँ number 0101 tip है how to find the version simple से हम start करते है सबसे पहले trick है how to find the version उसके लिए हम क्या करेंगे simply import pandas as pd कर लेंगे ठीक है करने के बाद यहां पर लिखेंगे pd.version और यह आपके सामने दो दफा अंडर्सकोर आप डालेंगे इससे पहले और दो दफा उसके बाद में ठीक है मैं इसको code को run करता हूँ shift enter दबा के तो मेरे पास यह connecting करने के बाद यहां पर वरियन आ जागा 1.3.4 ठीक है अब यहां पर मैं अपना जो konda environment इसके बारे में हम बात में अगात करेंगे लेकिन अभी मैं आपको बता दूँ कि यहां पर इसको मैं दोबारा run करता हूँ तो देखें हमारे पास version 1.4.1 आ चुका है ठीक है तो panda का version इस तरीके से देखने है then हमारे पास जो अगली चीज़ है वो है कि अगली trick हम देखते है इसका एक और तरीका भी है basically version को देखने के लिए वो हम देखते है पहले जो दूसरा तरीका है another way वो यह है कि आप pd.show versions ठीक है इसके अंदर लिख देएंगे तो यह हमें बताएगा कि इसके versions कौन कौन से installed version यह है commit यह की है python का यह version है python bits का यह operating system यह है फलाँ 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 हर एक चीज हमारे system के बारे में information पूरी की पूरी आ जाएगी और यह panda's के dependencies जितनी भी हैं उस सभी के version यूज़ करके हमें बता देगा मतलब panda के अंदर कौन कौन सी dependencies है मतलब panda किसके साथ काम काम करता है तो यह सारी चीज़े आ जाएगी तो pandas को show version करेंगे तो हमारे पास यह वाला एक पूरे के पूरी list आ जाएगी अब इसके बाद अगली चीज आती जब भी हम कोई data set पर काम करते है सबसे पहले हमें एक data set बनाना होता है data frame ठीक है तो मैं इसको दूसरा नाम देता हूँ 02-make a data frame data frame जब हम pandas में बनाना है तो वो भी बना सकते हैं जरूरी तो नहीं है कि हमने सिर्फ और सिर्फ और डिफरेंट किसम की जो लाइबरेरिजों उन्हें यूज करके बनाना है for example यहाँ पे हमने pandas import पहले की हुई है तो इसको नाम देते है pd.dataframe ठीक है यहाँ पे इसको मैं markdown में लेया हूँ तो मैं escape दबा के y दबाऊंगा तो यह code में convert हो जाएगी pd.dataframe data frame हमने बनाना है panda का तो अगर आपके पास जो github का co-pilot version है तो आपको यह आटोमेटिकली यहाँ पे बता देगा क्या आपने आगे क्या करना है लेकिन इसको मैं बेसिकली आपको different तरीके से बना के दिखाता हूँ यहाँ पे हमने चोटी bracket डाली फिर हमने डाली दर्मियानी bracket जिससे हम क्या करेंगे एक key बनाएंगे dictionary बनाएंगे और फिर उसके अंदर यह सारी list वगरा add करेंगे ठीक है for example यह column का name होगा a फिर बाद में column होगा फिर 1, 2, 3 उसके अंदर होगा b की values 4, 5, 6 होगी ठीक है तो आप इसको कह सकते हैं for example column 1 या इसको मैं कह देता हूँ a कह देते हैं बड़ा a कह देते है b ठीक है इसको कह देते है a column इसको कह देते है b column तो इस तरीके से क्या होगा column का नाम ये हो गया लेकिन यहां पे list के अंदर उसकी values आगी तो यह आगया data frame अब इस data frame को मैं run करता हूँ तो यह data frame बन गया लेकिन मैंने इसे store भी करना है तो मैं इसे data frame के अंदर sorry df के अंदर store कर लोगा और डीएफ के अंदर store करने से यह df के अंदर चलागया अब जब मैं देवरा से इसको देखना चाता हूँ तो मैं df. सिर्फ df करूंगा तो यह data मेरे सामने आजाएगा अगर मैं df.head करता हूँ तो इस तरीके से ये डेटा मेरे सामने इस तरीके से आ जाएगा अगर आपने इस डेटा को बनाने के बाद डेटा फ्रेम बनाने के बाद इस पर काम करना है तो आप तीन से ज्यादा भी इसके वैलियूस बना सकते हैं मतलब यहां पर मैं लिखता हूँ 6, 7, 8, 9 22 तो मैंने एक के बनाए हैं दूसरे के नहीं बनाए हैं तो आप देखिएगा क्या होता है यहां पर हमारे पास एरर आगी है, all errors must be of the same length यहां पर इसकी जो length है वो 3, 3, 6, 8 है, यहां पर 3 है तो इसको भी same बनाना पड़ेगा ठीक है यह देखिए अब यह अब हमारे पास आ गया ठीक है, तो यह इनकी length जब dictionary के अंदर आपने इसको design करना है तो same होनी चाहिए ठीक हो गया जी, तो इसको कहते है example data set, फिर आप दूसरा काम यह कर सकते है, numpy array को use करके to create data frame बना सकते हैं यहां पर आपने simple क्या करना है array बनानी है ठीक है, np.array फिर 1, 2, 3 और 4, 5, 6, 7, 8, 9 यह हमारे पास 3 dimensional array बनगी ठीक है, अब numpy हमने असल में import नहीं की, तो यहां पर लिखता हूँ import, numpy as np कर दिया, तो यह नीचे array बन जाएगी ठीक है, अब array को अगर देखना है तो इस तरीके से देख सकते हैं यह हमारे पास इस तरीके से array बनगी है array बनाने के बाद हम इसको convert कर सकते हैं, pd.dataframe इसके अंदर इसी array को हम convert करेंगे तो इस तरीके से आजाएगा, ठीक है look तो यह हमारे पास array आगी और इसका नाम है 012 इसका नाम है 012 तो हमारे पास array का data frame यहां पे आ गया तो आप इस तरीके से इसका जो data frame है ऐसे बना सकते हैं और दूसरा तरीका क्या है numpy को use करके बनाने का numpy array data frame को बनाने का वो यह है कि आप simply यहां पे pd.data frame लिखें data frame लिखने के बाद np.rand n ठीक है तो यहां पे आप लिखेंगे random.rand n या वैसे आप इसको इस तरीके से करके 4 by 8 का बना दे तो यहां पे मैं कह रहा हूँ कि simply आपने एक array बनानी है pd numpy array बना के उसको random number लेके तो उसको हमने क्या करना है 4 by 8 की बनानी है let's see यह क्या बनती है तो randomly देखें एक, दो, तीन, चार चार हमारे पास क्या है जी instances है ठीक है और column इसके कितने हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 4 by 8 length की हमारे पास बन की ठीक है अब इसके अंदर हम क्या changes कर सकते हैं अगर आपने यह numerical जो column है इसकी बजाए आप randomly assign alphabetical column देना चाहते हैं तो same आपने क्या करना है इसको copy करके paste करें बट यहां पे यह देखिएगा column जो है वो A, B, C, D, E, F, G, H यह वले देदें यहां पे इसको मैं run करता हूँ तो आप देखें 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और A, B, C, D, E, F, G आपने तीन किसम के data set data frames बना सकते हैं pandas और numpy को यूज़ करते हुए तो यह बहुत ही एक simple सी example है आप इसको 4 by 8 की बजाए 5 by 8 कर सकते हैं और यहां पे 9 by 5 भी कर सकते हैं ठीक है तो जितना आपको column चाहिए आप उतना बना सकते हैं अगर इसको मैं 81 करता हूँ तो यह भी हो जाएगा लेकिन end पे मसला आए shape of the past value is 4 by 81 indices imply 4 by 8 लेट में सी 5 by 9 अब इसमें क्या हुआ है simply हमें दोनों ताकदाद रखने है फिर भी नहीं हो रहा तो यहां पे कोई मसला चर रहा है उपसो ताकदाद वाला भी नहीं चर रहा तो आप error found कीजिए कि 4 और 81 का क्यों नहीं बना ठीक है 5 by 8 का बन गया 5 by 80 का नहीं बन रहा 50 by 80 का नहीं बन रहा reason behind that just check and let me know क्योंकि चीज़ें ऐसे ही सीखने से आती है otherwise नहीं आएंगे आपको कभी भी ठीक है तो अभी यह देखें 5 by 2 का भी नहीं बन रहा हम इसको 5 by 6 का देखते हैं बना के 5 by 6 का भी नहीं बन रहा इसको 2 by 6 का बना के देखते हैं 2 by 6 का भी नहीं बन रहा error क्या दे रहा shape of the past values 2 by 6 indices implied 2 by 8 क्यों भला यहां पर देखें A, B, C, D, E, F, G, H reason मैंने आपको बता दी आपको यहां पर नाम भी वो ही देने पड़ेंगे अगर आप इसके नाम रिमूव कर दे तो आप बना सकते हैं बड़े डेटा फ्रेम ठीक है जी समझ आई के नहीं है आगी होगी आपको next चलते है तो इसके साथ ही हमने अभी हमारे पास जो कॉलम आ रहे है इस डेटा सेट के जिसको मैंने pd.डेटा फ्रेम यह वला बोला था इसको मैं कहता हूँ df is equal to this ठीक है अब df को देखते हैं क्या है df है जी यह वाली चीज ठीक है जब हमने इसको कॉलम को बनाया था यहां पे इसको भी हमने df बोला था अब आप क्या करें just look into one of this data set मतलब यह जो हमने बनाया था ठीक है इसको मैं copy करता हूँ अब rename कैसे करना है उसको देखते है ठीक है हमारे पास जो दीसरी टिप है how to rename columns क्यूंके बहुत ज्यादा दफ़ा हमें columns को rename करना पड़ता है क्यूं करना पड़ता है मैं आपको भी बता देता हूँ उसकी वज़ा यह है कि हमारे पास different किसम की चीज़ें जो हैं वो आती है for example इसमें paste किया हमारे पास यह वला data frame बन गया ठीक है अब आप देखें कि column के बीच में space है और यहां पे भी space है हमने इनको करना है rename rename करने का बहतरीन तरीका क्या होता है कि आप df.rename चला दें for example आप देखें column है यह वला और यह वला मैं इसको बोलूँगा df.rename rename बोल दिया अब जो पहला नाम है उसको मैंने दूसरे नाम के साथ replace करना है ठीक है मैं यहां पे बोलूँगा के columns is equal to यहां पे a call को बोलूँगा कि इसको a कर दो यहां मैं इसको बोलूँगा call underscore a कर दो ठीक है small letters के अंदर इसको मैं बोलूँगा call underscore b कर दो अब किया किया है मैंने यह वाले original name थे चोड़ी bracket start की dictionary दे के इसको replace कर दी है इससे यह दूसरा original name है इसको replace कर दी है इससे in place true का मतलब है कि data set के अंदर change कर दी जाए ठीक है अब इसको हम run करते है run किया यह run हो गया अब run करने के बाद हम यहां पर df भी तो लिखना है ना ठीक है तो आप देखें कि जो data set का नाम a space column था b space column था यहां पर हमने column underscore a और column underscore b कर दिया ठीक है यहां तक आपको अच्छी तरीके से समझ आगी होगी किस तरीके से यह सारा सिस्टम चल रहा है ठीक है जी अभी इसी तरह अगर हम next move करें तो आप देखेंगे कि यहां पर इसको rename करने के और भी बड़े तरीके हैं ठीक है वो कौन कौन से तरीके हैं आप simply क्या कर सकते हैं आप यहां पर df.columns लिखने के बाद equal to का sign लगाएं और यहां पर columns के नाम चेंज करते हैं मतलब मैं यहां पर a a बढ़ा रहा हूँ ठीक है अब यहां पर df को दोबारा से display करके देखते हैं कि क्या होता है look तो आप क्या करें इसको पहले से बता है कि पहले दो column है तो आप इस तरीके से भी rename कर सकते है rename columns simply क्या करें उपर वाला pull of formula लिखने की बजाए आप simply यह दो नाम दे दें ठीक है तो यह rename हो जाएगा column a a and column b a ठीक है इसको b b b कर देते है तो मैंने क्या किया उनको replace कर दिया ठीक हो गया जी तो इस तरीके साथ भी आप replace कर सकते है अब मैं चाहता हूँ कि यह जो underscore है ठीक है यह replace हो जाए किसी और चीज़ के साथ तो उसके लिए भी हमारे पास code है character या string या कुछ भी आपने change करना तो वो कैसे करना है ठीक है उसके लिए आप क्या करेंगे simply हमने यहां पे लिखना है df.columns is equal to column a a के अंदर ठीक है और column b b के अंदर जो भी चीज़े हैं उनको replace करना है लेकिन हम यहां पे simply इस formula के बजाए जो हमें github को pilot ने बताया हम यहां पे लिखेंगे df.columns करने के बाद .spring अभी replace किस चीज़ को करना है वो यहां पे लिखनी है किस के साथ करना है वो यहां पे लिखनी है समझ रहे हैं बात को for example यहां पे हमने underscore को replace करना है ठीक है इसको underscore को हम एक किसी और character के साथ जो है वो change करना चाहते है ठीक है तो मैं कहता हूँ उसको hysteric के साथ change करते है let's see कि यह change होता है या नहीं होता और फिर हम df.com यहां पे लिखते है तो आप देखें कि यहां पे क्या हुआ है कुछ change नहीं हुआ क्योंकि उसने बोला है कि यहां पे जो आप change लेके आना चाहरे है वो असल में the default value of rejects will change from true to false ठीक है तो हमने क्या करना था इससे space में change करके देखते है ठीक है फिर नहीं हुई तो मसला क्या चल रहा है यहां पे basically के लिए हमने यहां पे underscore डालते है और यहां पे space डाल देते है ठीक है समझ आए तो मैंने जब बताया था कि जो चीज़ चेंज करने है वो यहां पे जो चीज़ चेंज होनी है वो यहां पे आ जाएगी ठीक है अब यहां पे अगर हम तो आप देखें कि हमने उसको space के साथ चेंज कर दिया था अब अगर इसको दुबारा आपने चेंज करना है space से टर्न करके underscore में तो यहां पे space दे दे यहां पे underscore दे दे तो आपका column change हो जाएगा ठीक है तो आप इसके साथ यह इस तरीके से इसको replace भी कर सकते है किसी भी एक character को तो अकसर यह होता है कि आपके सारे columns के अंदर कोई एकसी चीज़ आ रही होती जिसे आपने replace करना है तो यह एक तरीका आता है ठीक है फिर आप क्या कर सकते है prefix या suffix इसके अंदर add कर सकते है कैसे for example यहाँ पर adding prefix prefix का मतलब है कि column AA से पहले कुछ आए ठीक है adding prefix करने से क्या होता है df.column.string.replace यह तो पहले string replace वाला आ रहा है हमने करना है df.add prefix ठीक है prefix क्या add करना है यहाँ पर वो आपने लिख देना है ठीक है मैं यहाँ पर लिखता हूँ baba underscore ठीक है baba यह लिखता हूँ baba underscore लिखता हूँ तो आप यह देखिएगा कि अगर मैं df दुबारा से यहाँ पर print out करता हूँ look तो यहाँ पर कोई change नहीं आई उसकी reason क्या हो सकती है just imagine क्या चीज हो सकती है इसकी reason add हमने किया prefix और वो इसके अंदर add नहीं हुआ reason क्या हो सकती है let's again try this नहीं हुआ add अब इसके अंदर हम इसको for example df dot add underscore prefix ठीक है इसके अंदर ये करते है dot in place जैसे हमने उपर वाले में लगाया था ठीक है यह देखें यहाँ पर जाते है यहाँ पर हमने comma in place dot true क्या था ना let's see कि अगर ये काम करता है ठीक है देखते हैं कि ये काम करता है कि नहीं करता मेरा नहीं ख्याल करेगा but we can have a look क्योंकि यहाँ पर error दे रहा है तो दूसरा तरीका क्या हो सकता है आप इसको df is equal to करते हैं तो वो update हो जाएगा df ठीक है अब यहाँ पर df इसके साथ print करते है let's see कि कि क्या होता है तो आप देखें कि यहाँ पर call a इसके अंदर आ चुका है अब अगर आप पिछे वाले को दुबारा से run करते हैं तो वहाँ पर भी call a आ जाएगा तो यह क्या होता है असल में आपके पास पिछले सारे attach हो रहे होते हैं तो हमने क्या करना है इससे उपर वाले सारे जो है उसे run करते हैं बारी बारी ठीक है अब इससे run करते हैं तो हमारे पास यह आ गया अब हमने इसके अंदर add करना है baba underscore तो आप यह देखें कि यहाँ पे prefix add हो जाएगा baba underscore अगर आपने suffix add करना है simply इसको copy करें पूरे को पूरे को यहाँ पे पेस्ट करें और suffix क्या होता है end पे add करना किसी चीज़ को यहाँ पे देखेगा add suffix ठीक है double F के साथ add suffix करना है तो end पे भी underscore baba कर देना है ठीक है तो यह आप देखेगा यहाँ पे end भी baba आ गया first में बाबा आ गया तो मैं इस तरीके से इसके अंदर suffix और दूसरी चीज़े add कर सकता हूँ तो मैं इसको return करता हूँ अपनी simple place पे df. जो हमने columns का लगाया था ठीक है तो हमने क्या किया था basically यहाँ पे एक सादधा सी command लगाई थी इसी को मैं दुबारा से use करता हूँ df.columns इसको मैं यहाँ पे is equal to आप देखेगा यह वाला लगाया इसके अंदर लिखा पहला call underscore a वो खुद बाखुद मुझे google edicence ने sorry gethub copilot ने बता दिया अब यहाँ पे इसको मैं df को देखता हूँ तो मेरे पास column a और column b आपके ठीक है तो इस तरीके से आप इसको rename कर सकते है अब इसके बाद जो अगली चीज़ है हमारे पास वो different किसम की trips और है वो क्या है सबसे पहले कि यहाँ पे हम आगे है तीसरे नंबर पे यह चोथी हमारे पास होगी fourth पे using template data template data कैसे use करने different libraries को use करते हुए ठीक है उसमें pandas का भी user बाकियों का भी तो सबसे पहले हम करेंगे import pandas aspd import sorry import numpy as np और फिर बाद में import cbon as sns तो basically cbon के अंदर ना काफी ज्यादा डेटा सेट्स मुझूद है for example मैं पहले डेटा सेट डाउनलोड करता हूँ df. sorry उसको डेटा फ्रेम का नाम देंगे is equal to sns.load डेटा सेट और इसके बाद tips की बजाए मैं यहां पे लिख देता हूँ titanic ठीक है तो हमारे पास df के अंदर किस्ती का डेटा सेट आ जाएगा इसको मैं किस्ती ही बोलता हूँ ठीक है कुछ देर में आ जाएगा लेकिन अब यहां पे क्या मसला आ रहा है let me see error क्या आ रही है certificate verify failed unable to get local issue certificate let's see कि अगर हम titanic के spelling मेरे ख्याल से कुछ खलत है let's see कि और कौन सा data हम ले सकते हैं yes tips का ले सकते हैं iris का ले सकते हैं यहां पे अगर pool का data set लें जो हमने पिछली examples में भी किया है इसको मैं pool का देता हूँ pool के बाद यहां पे iris का data set ले ले लेते हैं ठीक है iris तो यहां पे pool.head आ जाएगा तो आप देखें यह भी नहीं data set आ रहा iris का भी नहीं आ रहा है इसके अंदर I think there is some problem going on let me see क्या problem है certificate error आ रहा है खैर तो आप इस तरीके से data set डाउनलोड कर सकते हैं यहां पे basically हम sns.load data set और tips का data लेते हैं for example तो इसको आप data frame का नाम दे सकते हैं df is equal to sns.tips तो इसको अगर आपने देखने हैं तो df.head की command लगाएंगे तो यह आपके सामने पूरा data set आ जाएगा जिसके अंदर यह सारी चीज़े हैं ठीक है तो आप इसको देखने के बाद देखें using template data लिया अब इस data set की अगर छोटी सी summary देखनी है summary तो आप df.describe का function यूज़ कर लें simply यह लें तो इसमें क्या क्या है count कितना है 244 instances है mean कितना है standard deviation कितना है minimum कितना है और यह सारी चीज़ें इसके अंदर है अगर आपने summary के इलावा आपने देखना है जी इसके columns के name ठीक है column names simply तो आप देखें तो हमारे पास columns name आजाएंगे तो इस तरीके से हम यहां से पकड़ के copy paste कर सकते हैं ठीक है और अगर आपने इस data set को अच्छे तरीके से different किसम की चीज़ों के साथ utilize करना है then you can actually do a lot of things with that describe के अंदर यह आगया अब अगर df. sorry save करना है न ठीक है saving a template dataset saving a data set उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा df.csv करना है तो tips.csv करेंगे और जिस folder में करेंगे न वहीं पर save हो जाएगा मैं यहां पर अगर करता हूँ तो यह यहां पर देखिएगा यहां पर tips की एक file आजाएगी तो इसे आप view करके भी देख सकते हैं यह आपके साथ पास पूरा dataset आ गया यह मैंने extension की हुई है Excel Weavers की Microsoft Excel Weavers की यह आप कर भी सकते हैं तो इस तरीके से आपके पास dataset save भी हो जाते हैं अगर आपने इसको Excel में करना है तो df.to.excel ठीक है लेक में सी नो मोड्यूल ओपन पाई एकसल कहता है कि यह वहला मोड्यूल आपको चाहिए इस को रन करने के लिए तो मैं क्या करता हूँ अक्सर यहां पर pip install open py excel इसको मैं इस्टाल कर लेता हूँ ठीक है यह देखें pip install open py excel इसको आपने install करना है यहां पर क्लिक करेंगे तो और रड़ी यहां पर आपके मॉड्यूल के अंदर यह इस्टाल हो जाएगा आपने kernel को restart करने restart करने के बाद इसके उपर वाले सारे दुबरा से run कर देने उससे क्या होता है कि यह जो है यह कोई मसला create नहीं करता ठीक है तो मैं इसको यहां पर as a comment यहां पर paste कर देता हूँ तो हमने excel में जब यह file save करने तो आप देखिएगा hopefully अप काम कर जाएगी yes तो यह देखें हमारे पास excel की file भी आगई हमारे पास csv file भी आगई तो दोनों file आगई तो आप इसको excel में भी open कर सकते हैं basically इस वज़ा से मैंने यह चीज़ें बताई हैं इसके लाव़ df2 2 लिखेंगे तो आप देखें csv, dictionary, clipboard, excel, features, gpq, hdf, hdml, json, latex, markdown और इसके लाव़ नम पाई आरे और बहुत सारी चीज़ों में भी इसको convert कर सकते हैं ठीक है जी तो यह इसके लिए जरूरी था using template data हमने किस तरीके से use करना है किसी template data को अब अगर हमारे पास अपना कोई data कहीं पर पढ़ा हुआ है तो इसको कैसे utilize करना है ठीक है तो चोथा था using template data using your own data ठीक है तो इसको पांच पा कहा देते है आपने इसको run किया simple क्या करना है आपने जी import import pandas as pd मैं बार बार इसलिए करूँ ताकि आपको याद रहे तो यह देखिए यहां पर pandas में गलती थी तो फोरण आ गया import pandas at pd अब यहां पर हमने करना है df is equal to pd.read csv read underscore csv and then आपने उस file का नाम देना जो उस folder में पड़ी हुई है यहां पर मेरे पास csv read करनी तो मैंने csv जो उसी folder के अंदर pandas के अंदर पड़ी हुई है मैंने उसी को यहां पर read कर लिया मैंने download नहीं किया कोई data मैंने उसी को read करके यहां पर उसको उसका नाम दे दिया csv read करनी तो इस तरीके से and अगर आपने xls read करनी है तो आप df is equal to pd.read excel simply तो आप देखें यहां पर excel की file read होगी तो csv और excel की file आप इस तरीके से read out कर सकते हैं ठीक है जी तो करके देखते हैं कि वाकी यह काम भी कर रहा है कि नहीं कर रहा है पहले इसको करते हैं df.head कर लेंगे इसे फिर चेक करने के लिए कि यह हुई है कि नहीं तो यह देखें आप आपके पास यह file सारी आ गई है अब अगर इसके बाद हम दूसरे वाले को चेक करें तो मैं पहले को comment आउट करता हूँ तो अब इसको run करते हैं exactly यह काम कर रहा है फिर भी तो हुआ क्या है हमने दोनों file को check कर लिया है basically ठीक है जी तो यह थी पांच में using your own data ठीक हो गया तो यहां तक आपको इस video में समझ आई कि Excel की काफी tips and tricks होती है जिनने हम utilize करके बहुत सारे काम कर सकते है next video में हमें आपको और भी tips देने वाला हूँ so stay tuned and आपकी जो आज की assignment है आपने जितना मैंने बोल है आपने यह पूरी notebook के अंदर comments इसी तरह लिखने है ठीक है जैसे यह मैंने comment लिख है आपने क्या करना है how to find the version इसके नीचे आपने अपनी पूरी notebook लिखनी है okay first of all we have to import the data frame and then we have to write this command, that command and that this and that यह सारी चीज़े आपने लिखनी है ठीक है जी अब हम चलते है tip number six पे six जिसका नाम है reverse row order row order क्या होता है मतलब rows क्या होती है और उनके orders को कैसे reverse करना है इसके लिए सबसे पहले मैं import करूंगा data set एक ने वाला उसके लिए मैं import seaborn as sns करना वाला हूँ and then import pandas as pd करूंगा ठीक है pandas as pd करने वाला हूँ इसके बाद मैं load करूंगा data set जिसको मैं df का नाम दूँगा तो इसको मैं करूंगा sns.load dataset इसके अंदर tips की बजाए मैं titanic का data set रखूंगा ठीक है जो हमारा pool का data set है जो हमने पिछली वीडियो में देखा है तो इसको check करते हैं मैं इसको run करता हूँ तो आप यह देखें यहां से survived, p class, sex, age ठीक है और यह सारी चीज़ें आपके सामने आ रही है अब आप देखिएगा इसी चीज़ को हम reverse order में ले के जाते हैं वो कैसे करना है simple सा formula df.lock ठीक है इसके बाद हमने इस तरीके से double dot लगा देना है और इसका order minus 1 कर देना है अब इसको check करते हैं कि हमने किस तरीके से इसको देखना है for example यह मैंने double log लगा के इसको minus 1 कर दिया but still we can do what head को यहीं पर use कर लेते हैं तो आप देखें कि यहां पर क्या हुआ है जो order ever change हो गया for example यह zero index से लेके 88-90 तक था अब 890 उपर आ गया और 0 नीचे चला गया तो सारी की सारी rules का जो है वो reverse order हो गया ठीक है इसको देखने के लिए आप क्या कर सकते हैं different किसम के rules apply कर सकते हैं अगर यहां पर मैं लिखूंगा तो आप देखें कि आपके पास यहां पर नीचे वाली जो रोज है वो भी आ गयी है ठीक है तो इस तरीके से आप different किसम का जो rows हैं उनको change कर सकते हैं row के जो sequence है उसे change कर सकते हैं और अगर आपने इसको दुबारा से for example मैं इसको लिखता हूँ df.lock इसके अंदर double colon लगा के minus 1 की है फिर इसको मैं reset index भी कर सकता हूँ ठीक है drop is equal to true कर देना है और इसको head करके भी देख लेना है अब इसमें क्या होगा यहां पर हमने एक missing की है यहां पर हमने यह bracket बंद करनी थी इससे क्या होगा जरा गोर कीजिएगा तो आप देखें कि यहां पर क्या हुआ है हमारा जो index है वो reset हो चुक है ठीक हो गया अब इसमें क्या किया है हमने पहले यहां से इसको change किया इसमें फिर इसके बाद वापस इसमें ले आए ठीक है तो इस तरीके से आप reset भी कर सकते हैं अपने जितने भी index है index क्या होता है यह जितने भी indices हैं जिनने हम instances भी बोलते हैं उनको अपने तरीके से reset करते हैं फॉर example हुआ क्या है अब हमने यहां से आप देखिए हमने यह वाला data set लिया इसमें जो पहला पहली row थी वो यह वाली थी ठीक है आप यह age को याद रखिए मैंने क्या किया उस सारे के सारे को reverse order में कर दिया 890 को मैंने पहली row कर दिया और बाकी descending order में नीचे जाती रही अब पहली वाली की age 32 होगी लेकिन मैं चाता हूँ कि 890 से 889 और यह सारी चीजें पीछे को reverse order में जो जा रही है यह यहां से 0 से start हो तो मैंने इसको reset कर दिया सारे के सारे index को ठीक है? यहां पे आप देखिए तो क्या हुआ जो 890 था उसका नाम 0 हो गया देखिए 32 age है इसकी भी इसकी भी 32 है और यहां पे जो हमने की थी यह last वाले की थी तो हमने क्या किया सबसे पहले reverse order करने के बाद उसको reset index कर दिया ठीक हो गया जी? अब हम यह तो हो गया row की reverse करना क्या हम column को कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं जी तो हम क्या करेंगे? 7 dash यह पिछला 6 था हमारा reverse row order reverse column order column order को कैसे reverse करना है? simple is that हमने df को ही use करना है df dot हमने log का function लगाया इसके अंदर column लगाया comma double colon और minus 1 यह पहली rows है और दूसरी हमारे पास column है column के हमने reorder कर दिया उसे different heading में तो इसको run करके देखते हैं तो यह आप देखें के सारे के सारे column जो है वो different order में आगे पहले क्या था? survived पहले था अब survived जो है वो end पे चला गया simple is that ठीक है? तो इस तरीके से आप reverse भी कर सकते हैं इसे और अगर आपने data type की base पे किसी column को select करना है तो आप वो भी कर सकते हैं ठीक है? वो है जी हमारी trick number 8 dash select a column by data type data type की base पे अगर किसी column को select करना है तो उसको कैसे करना है? ठीक है जी? यहां पे इसको मैंने run किया और इसके अंदर हम लेके आते हैं df.d types यह आप लिखेंगे तो आपके पास उसकी सारे के सारे के data type आ जाएगी मतलब survived से लेके end तक जितने भी हमारे पास data है वो उसकी type के है survived की integer 64 है p class की integer है फिर object है float number है integer है, float number है, object है, category है object है, boolean है, category है object, object and boolean तो अब इस तरीके से भी select कर सकते हैं अब हमने क्या करना है अब हमने देखना है यहां पे सिरफ वो select करना है only select those having numeric type ठीक है वो कैसे करना है df यह simple सा देखें मुझे github co-pilot ने खुद ही दे दी है df.select data type के वो वाले select करो जो include करते है number inside ठीक है अब आप देखें के यहां पे जिनके number थे वो ही हमारे पास आए है आप data अपना दुबारा देख ले integer, integer, float, integer survived, p class, age ठीक है और यह एक column है p, parts है, fair है अब इसमें float और दूसरा column अगर select करना है वो भी आप कर सकते हैं वो कैसे करना है जी simply मैं यहां पे इसी same code को type करता हूँ ठीक है अब इसके अंदर मैं object लिख देता हूँ ठीक हो गया अब देखते हैं तो यह आप देखें जी हमारे पास क्या हुआ यहां पे different किसम के other columns हमारे पास आ गए है जिसमें object था object क्या है boolean है या दूसरी तीसरी चीज़े है यहां पे sorry having object type ठीक हो गया यहां पे हमारे पास क्या क्या आ गया float and integer दूसरे object जो है वो हमारे पास इस जगा पे आ गया ठीक हो गया तो हम multiple data type भी ले सकते है for example मैं यहां से इसको paste करता हूँ again have multiple data type multiple data type क्या करना है simply object के बाद इसके अंदर लिख देना number तो आप देखेगा कि number और object दोनों आप के पास आ गया ठीक हो गया अगर आपने category वाले लिखने है तो यहां पे category लिख देनी है तो यह category वाले आ गए ठीक है तो इस तरीके से yes, no और different किसम के multiple भी आप लेख सकते हैं यहां पे number भी साथ लेना है तो आप कर सकते हैं जब हमारे पास data के columns ज्यादा होंगे तब यह हमारी techniques जो हमें बड़े फाइदा मन होंगी तो जब बड़े dataset के साथ आपने काम करना है तो keep in mind कि आप इस तरह की tips and tricks को utilize कर सकते हैं अब include तो हमने कर लिया अब पूरे dataset में df.select data type include की बजाए अगर मैं यहां पे exclude लिखूँ तो तो क्या होना है आप देखिएगा कि सिर्फ number वाले मैं exclude करना चाता हूँ बाकी आ जाएं तो यह देखें इसमें सभी में से number निकल गया तो उसी तरीके से आप अगर object निकाल देंगे तो आपके पास सिर्फ object निकल जाएगा बाकी category और आपके पास numeric plus float number बच जाएगा मतलब यह कि यह जो हमने data type देखी थी इसके अंदर से हम एक category को exclude करके बाकी रख सकते हैं ठीक हो गया जी include and exclude दोनों function हमने देख लिए अब जो type casting है जो मैंने आपको पहले भी बताया है तो उसको थोड़ा से दोबारा से देखते है कि tip number 9 हमारे पास क्या है that is actually 9- convert string to numbers यह hot encoding में भी यह चीज यूज होती है कि आपने strings को numbers के अंदर कैसे convert करना है let's see तो simply होता यह है कि आप कोई भी एक data form बनाते है for example मैं यहां पे एक data frame बनाता हूँ df is equal to इसको कर देता हूँ pd.dataframe करने के बाद इसके अंदर यह मेरे पास इसको मैं कह देता हूँ जी इसको मैं कह देता हूँ column underscore a इसको मैं कहते है तो column underscore b ठीक है यह हमारे पास दो data type बन गी है ठीक है यह identification का ख्याल हमने रखने है तो हमारे पास दो column बन गी है ठीक है column a and column b अब हमने क्या करना है इनके data types देखनी है ठीक है data types कैसे देखनी है वो ही simple चीज है df.d types data types देखने के लिए तो हमारे पास integer है दोनों ठीक है तो अगर आप इन integers को strings के अंदर लिखेंगे तो आपके पास यह सारे string में आ जाएंगे for example मैं अगर इनको string में convert करता हूँ तो आप देखिएगा कि यह यहां से string में आ जाएंगे inverted commas के अंदर चीज आती है उसे हम string बोलते है तो इसके लिए यह numeric नहीं होता यह असल में अगर आप दुबारा से इसको रन करें तो data type object हो गया अब इस data type को convert कैसे करने है ठीक है उसको convert करने के लिए हमारे पास कुछ चीजें होनी चाहिए for example यह हमारे पास एक integer है ठीक है तो हमने क्या करने है df.as type ठीक है कौन सी type इसको हमने कर देना है bracket open यहां पे एक हम dictionary लगाएंगे जिसके अंदर लिखेंगे call column underscore a इसको integer में कर दो b को भी integer 64 में कर दो क्योंकि हमारे पास float नहीं है यह दोनों को इसके अंदर convert कर दो let's see तो यह देखें कि यह दोनों जो हैं उपर वाले यह इसके अंदर convert हो गए है किसके अंदर जी यह पहले data type हमारे पास object हारी थे अब हमने उसे integer में convert कर दो तो very simple rule है तो अक्सर होता क्या है कि आपके पास यह जो पूरी की पूरी line है न इसके अंदर कोई ऐसा मसला हो जाता है कि आपको यह object की तरह show कर रहा होता है तो आप इस object को basically integer में convert कर सकते हैं using this formula ठीक है जी simple is that तो आप इसको एक और तरीके से भी कर सकते है वो क्या है तो उसको भी देखते है for example आप एक formula use कर सकते हैं जिसको बोलते है to numeric for example मैं ऐसे बोलता हूँ pd.to underscore numeric numeric के अंदर हमने convert करना है किस चीज़ को df column a को ठीक है errors को coerce कर देना है अब example के अंदर error को coerce करने का क्या मतलब है आपने ये assignment मुझे बतानी है किसमें इसका क्या मतलब है तो simply क्या है pd.to numeric किस चीज़ को करना है हमने data frame के अंदर जो column a है इसको numeric के अंदर convert कर दो ये मैंने का है तो ये हम इस पे यहां पे पहले इसको float के अंदर कर लेते है ताके हमें पता हो कि हमने numeric के अंदर जब किया है तो ये convert हो गया कि नहीं तो ये देखें ये numeric के अंदर data type convert हो चुकी है अब यहां पे अगर df.is d type कर ले तो ये देखें कि अभी ये object के अंदर था यहां पे हमने इसको float and numeric के अंदर किया इसको अगर करना है तो df.is equal to करके कर ले तो भी हो जाएगा d types ये मसला कर रहा है क्योंकि हम types करना था तो हम इसको ये नहीं दे सकते यहां ठीक है जी तो हमने पहले इसको float में किया ये हो गया data type 6 की objects होगी फिर इसको as type करके हमने float and integer में कर लिया फिर column A को हम किसके अंदर कर रहे है ये क्यों ऐसे आ रहा है let me see I see ठीक हो गया तो जब हम इस चीज को convert करते हैं तो आपके पास ये सारा के सारा data जो है वो numeric के अंदर आ जाता for example अगर ये float number होता कोई एक float number होता like 1.2 होता मैं इसको लिखता हूँ 1.2 आ गया तो इसकी data type देखते हैं तो ये object है हम इसको पहले को float में कर देते हैं दूसरे को integer में करते हैं अब पहले को भी हम जो है वो numeric के अंदर करेंगे तो आप देखेंगे के ये देखें अब हमारे पास इस तरीके से सारा data आ चुका है अब होता क्या है कि data type जो column A का है वो float है ठीक है तो इसको हमने convert किसके अंदर करना है numeric के अंदर करना है तो इसके लिए ये formula यहां पे use होगा simply अब यहां पे pd.to numeric इसके अंदर b को देखते हैं तो क्या करता है b हमारे पास इस तरीके से आ जाता है तो basically आप इसको numeric के अंदर convert कर सकते हैं बहुत easily अगर आपके पास different किसम की दूसरी objects या series मुझूद हो इसको type casting बोलते हैं ये बड़ी detail में मैंने आपको पहले भी पढ़ा हुए simple तरीका मैं जो use करता हूँ वो basically ये वाला करता हूँ कि आप एक को लें एक column को और उसकी type आगे mention कर दें दूसरा लें और उसकी type mention कर दें depends on you अगर पूरे को पूरे dataset भी करना है तो वो भी आप कर सकते हैं ठीक है जी तो मैं उसी type को यहाँ पे mention करता हूँ चलते हैं जी हमारी 10 वी tip पे वो क्या है उसको देखते हैं जनाब वो है reduce data frame size ठीक है किस तरीके से हमने reduce reduce data frame size अब आपके पास अकसर data set इतना बड़ा होता है कि thousands में उसकी rows होती है ठीक है और आप उसको start start में इस तरीके से नहीं देख सकते जिस तरीके से आप छोटे data set को use कर सकते हैं for example आपको उसको load करने के अंदर-अंदर ही काफी जो है वो मसला जो है वो पेश आना शुरू हो जाता है ठीक है तो उसके लिए हम क्या करते हैं हमारे पास कुछ different किसम की चीज़े हैं जिनको हम use करते हैं for example अगर data set बहुत बड़ा है और उसको memory के अंदर लेके आना है तो हम क्या करेंगे for example यहां पर मैं sns.load data set और इसके अंदर tips की बजाए titanic लिखता हूँ तो इसका देखते हैं हम इसको df कह देते हैं अब df के अंदर df.shape तो आप देखिएगा कि यहां पर 891 rows हैं say for example अगर यह 89,000 rows होती तो हम क्या करते एक तरीका यह है कि अपने computer की memory के पताब ही को कहा देना है कि यह इतना होना चाहिए for example df.info info के बाद हम यहां पर इसके अंदर लिखते हैं memory usage memory usage is equal to deep ठीक है अब यह एक चीज़ यहां पर लिखते हैं let's see कि इसका क्या हमारे पास आता है memory usage is not defined just a second oh I see हम इस data set को यहां पर for example हमारे पास df मुझूद है इसको लिखते हैं तो यह हमारे पास पूरा data set आ जाता है अब अगर मैंने 891 में से कुछ samples लेनी है तो मैं df.sample करूँगा sample करने के बाद इसके अंदर अपने for example इसको मैं कहता हूँ कि 0.1 fraction इसकी लेनी है ठीक है तो उसकी shape बताए मुझे तो यह देखें 89 आगी मतलब 891 divided by कितना हो गया 89 आपको भी पता है चेक कर लीजेगा तो आपने इसको 0.1 जो है वो ले लिए 0.1 क्या होता है यह आपको भी पता होना चाहिए इसको देख के आप देखें तो 0.1 fraction उसकी हमने ले ली ठीक है और उसको शेप कर लिया अगर मैं यहां पर 0.5 करूँगा तो वो कितनी है वो देखें वो है 50% अगर मैं 0.1 करता हूँ तो वो है 10% ठीक है तो इस तरीके से आप sample ले सकते है randomize करके ठीक है तो इस तरीके से आप अपने sample को different तरीके से use कर सकते है और अगर आपने इसी data को df.info and then इसके अंदर आप देखें तो यह हमारा data set है basically इस सारी की information आगी और इसके लिए जो memory usage है यहां पर आप देखें जो मैं पिछला command लिख रहा था 80.7k भी आपको चाहिए memory तो मेरे खाल से ठीक है एक MB भी नहीं चाहिए बहुत कम memory चाहिए लेकिन अगर आपको यहां पर GBs में memories चाहिए होगी then you can actually reduce the number of your data set samples और यह सारी चीज़ें आप utilize कर सकते हैं तो इस तरीके से आप column को भी reduce कर सकते हैं और अपने तरीके से अपना data set जो है वो से utilize कर सकते हैं मिलते हैं जी next video में इन चीज़ों पर प्रैक्टिस करें और देखते रहें इस channel को मेरा भी ख्यार रखेगा इस channel का भी ख्यार रखेगा क्यूंकि आप अगर वीडियो को देख रहे हैं तो like ज़रूर कर दिया करें वीडियो को और निचे comment section में जितनी assignments पूछे होती वो भी बता दिया करें ठीक है जी अब हम देखने वाले है next tips pandas की तो 11 नंबर tips जो है हमारी वो यह है के copy data from clipboard clipboard अब clipboard क्या होता है जब भी आप कोई चीज़ copy करते हैं अपने windows system या किसी भी system के अंदर तो वहां पर clipboard में data चला जाता है फिर आप उसको paste करते हैं for example यहां पर लिखता हूँ मैं copy इसको मैंने copy किया control C दबा के या command C दबा के जब paste करना है तो command V दबाऊंगा ठीक है तो यह paste हो जाएगा copy जब copy को मैंने copy किया तो यह clipboard के उपर चला जाता है ठीक है तो अब करना क्या है हमने हमने सबसे पहले data set download करना है data set download कौन सा करना है कश्टी का वो क्यों करना है मैं आपको भी बताता हूँ import c bond as sns फिर import pandas as pd इसको करने के बाद sns इसको data frame को हम करेंगे sns dot read no sns dot load data sets tips की जगा पर titanic करने लगे है ठीक है तो आपको अंदाजा हो जाएगा किस तरीके से हमने titanic का data set जो है उसे करना है फिर df.to इसको हम to axle करते है और इसका नाम रिख देते है titanic axle sx ठीक है या इसको बोलते है कश्टी तो कश्टी के data set को मैंने sea bond से लेके यहां पर रख दिया तो आप देखें कि यहां पर मेरे पास कश्टी का data set आगया अब आया कि आप इसको axle की फाइल में भी आप कर सकते है start और इसको यहीं पर भी view कर सकते हैं मैंने एक extension की हुई है जिसका नाम है Microsoft Weaver या Excel Weaver यहां पर जाने के बाद आप Excel लिखेंगे न तो आपके पास Excel React और इसी तरह Excel Weaver आ जाएगा इसको मैंने xlsx tools या viewer करके आप कर सकते हैं data बहुत सारी extensions बढ़ी हुई है कोई भी उठा के आप कर सकते हैं उससे क्या होगा आपका data जो है for example यह किष्टी पर मैंने क्लिक किया यह side पर open हो जागा ठीक हो गया अब आप यह देखिएगा कि यह dataset यहां पर upload हो गया मैं इससे कुछ चीज़ें copy करता हूँ for example who से लेके मैंने यह dataset copy किया ठीक है अब मैं क्या करता हूँ basically इसको थोड़ा से zoom out कर लेता हूँ तो मैंने इतना dataset copy करना है यह मैंने copy किया copy करने के बाद अब इसको मैं Excel के अंदर या इसके अंदर sorry Python के अंदर कैसे readout करवाँगा ठीक है उसके लिए जो code है read clipboard in Python वो कैसे करना है आपने आपने basically यहां पे एक command लिखनी है pandas के साथ जो आपने पहले import कर लिया हूँ है जिसको हम बोलेंगे data frame is equal to pd.read यह देखिएगा यहां पे clipboard आ गया ठीक है बस इतनी सी command लगानी है तो data frame आपके पास आ जाएगा ठीक है कौन सा data frame आएगा जो हमने अभी copy की है let's see तो यह देखिए यहां पे data frame जो हमने copy की है वो यहां पे आ गया हुए अब हुआ क्या है कि मैंने जो copy किया था वो command C करके वो यह copy का लफज copy किया था तो इस वज़ा से यह है अब मैं दोबारा यहां पे जाता हूँ इसको copy करता हूँ ठीक है copy करने के बाद इसको run करता हूँ तो यह आप देखिए अभी भी copy आ रहे है reason क्या है क्यूंकि यहां से यह open करके इसे clipboard के अंदर नहीं ले के जा रहा ठीक हो गया तो basically आपने करना क्या है अगर आप इसको copy करें तो यहां पे paste करके देख सकते है कि यहां पे copy हो रहा है कि नहीं हो रहा तो हमने क्या करना है इसी file को axle के अंदर open करना है ठीक है open with करके मैं इसे किसी text editor में open करता हूँ तो नहीं होगा खेर इसको मैं क्या करूँगा अब इसी file को अपने pass desktop के अंदर open करने की कोशिश करता हूँ ठीक है और कोई भी और data मैं लेता हूँ axle से या Google Sheet से तो उसे क्या होगा Google Sheet Random Data वो मेरे पास आ जाएगा ठीक है तो उसको मैं फिर अगे लेके चलता हूँ Google Sheets या कोई भी data ले लेते हैं मैं basically मैं ये time आपको इस फटर से दे रहा हूँ आप भी कोई भी data उठाएं किसी भी Excel Sheet में से और उस data को यहां पे paste करें ठीक है इससे क्या होगा आपको अंदाजा हो जागा कि आपने किस तरीके से इसको run करने data science is all about practice as well ठीक है तो यह मैंने कुछ data copy किया अपने पास copy करने के बाद यहां पे जब मैं इसे data frame में लाता हूँ तो यह देखें वो data आ गया यह मैंने Excel से copy किया आप भी कोई भी Excel के sheet जो है उसे लेके उसे data copy करके CSV इसको किष्टी के नाम से नहीं हमने करना हमें इसको कर लेते है Excel का data कुछ भी जो मैंने copy किया था ठीक है अब यहां पे क्या गलती है यह मुझे बताईएगा मैं इसे save करता हूँ पहले आपने मुझे गलती बतानी है ठीक है तो यह देखें मेरे पस data frame copied data से आगया तो अकसर आप क्या करते हैं जब आपने web scrapping वो गयरा करनी होती है तो आप इस तरह की चीज़ें भी utilize करते है जिससे आप different किसम के data sets जो है वो से paste कर लेंगे तो खेर Excel के data set में क्या गलती है rename करते हो यह मुझे आपने ज़रूर chat में बताने ठीक हो गया comment section के अंदर तो यह एक tip थी जो बड़ी मशूरे जमाना tip है किसके लिए जनाबयाली मैंने अब आप आप आपको बताया कि यह जब आपने clipboard से data को यहाँ पे paste करना होता है next चलते हैं हमारी tip number 12 की तरफ tip number 12 में हमने क्या करना है वो देखते हैं इसके अंदर हमने क्या करना है हमने data को split करना है split data frame into two subsets ठीक है तो यहाँ पे मैं जो data use करने वाला हूँ मैं यह कश्ती वाला ही करूँगा ठीक है यह मैं बार बार इस वज़ा से कर रहा हता हूँ इन्हें क्योंकि हमें असानी रहे इसको समझने के लिए तो मैं यहाँ पे df लिखता हूँ df.head रखता हूँ तो देखिएगा हमारे पास यह वाला data पड़ा हूँ है अब हमने इसको दो fractions के अंदर split करना है split करने के लिए हम क्या करते होते हैं पहले length देखते है len length का variable जो होता है यह हमें बताता है कि इसके अंदर कितनी क्या है instances कितने है इसका एक और function होता है जिसको हम shape बोलते है बिसको करते हैं df.shape shape के अंदर rows and columns आ जाते है यह rows है और यह 15 हमारे पास columns है ठीक है तो basically क्या होता है जब भी आपने कोई dataset को split करना है सबसे पहले उसकी structure पता होगे तो split करेंगे ना ठीक है तो इसके अंदर मैं कहता हूँ इस dataset को मैं यह कहता हूँ kashthi underscore one को हम करते हैं simply जैसे मैंने आपको पहले बताया था इसको हम करनेंगे df.sample fraction इसकी करनी है 0.50% 0.5 कर लेते हैं और random state इसकी कर लेते है इसकी one कर लेते है random state ठीक है तो यह हमारे पास kashthi one dataset आ गया तो kashthi two क्या होगा वो भी अगला 50% होगा लेकिन हम kashthi one को जब देखते हैं तो इसको मैं कहा देता हूँ kashthi one dot shape इसकी देखते हैं क्योंकि हमने निया dataset बनाया न तो यह देखें exactly उसने क्या किया 50% लेने की कोशिश किया 891 में से 446 ले लिए है ठीक है तो basically 50 पे डिवाइड किया लेकिन एक रो को उसने या तो इसको देना होता है या उसको देना होता है तो यह depend करता है कि आपने किस तरीके से उसको import किया अब यह kashthi one होगी अब kashthi two को हमने क्या करना है kashthi one से दूसरा होगा kashthi two हमने same यह नहीं लिखना random state two करके basically हमने क्या करना है हमने उसको drop कर देना है किस चीज को drop करना है इसको sample नहीं करना अब हमने करना है df.drop करने के बाद क्या drop करना है simply हमने kashthi one के index index को drop करना है ठीक है तो क्या आजएगा हमारे पास kashthi two आजएगी ठीक है dot shape तो अब यह देखिएगा हमने क्या किया पहला dataset sample से ले लिया फिर हमने क्या किया बड़े dataset में इसे पहला remove कर दिया तो बाकी जो बचा हमारे पास दूसरा dataset हो गया ठीक है तो यह देखें 446 यह थी 445 यह total मिला के 891 बनती है अब दुनों के हो head करके देखते है हमारे पास data किस तरीके से आता है ठीक है जी पहले हम करते हैं कश्टी one dot head ठीक है इसको चट करते है तो यह देखें हमारे पास यह dataset आगया 862 random state से आ रहा है ठीक है अब हम करते हैं दूसरा कश्टी two dot head तो यह देखें जो इसमें नहीं होगा वे इसमें आजगे तो दो हमारे पास इसके क्या बन गए data sets बन गए अब आपने अगर length करते थे हम यह shape करते थे df.shape तो हमारे पास आता था 891 और 15 अब अगर हम करें कश्टी one ठीक है और इसकी length को length कश्टी one ठीक है इसको plus करते हैं length कश्टी two में तो यह देखें 891 हमारे पास बन रही है तो simply हम वस यह बताना चाहरा था कि दो data sets में split कर सकते हैं ठीक है तो आप क्या कर सकते हैं अपनी specific जो हैं indices उनकी base पे भी data one को split out कर सकते हैं for example अब यहां पे मैं करता हूँ kश्टी dot one kश्टी underscore one इसको अगर आपने kश्टी two के साथ append करना है तो append का function लग जाएगा तो इसका क्या होगा यह equal to data frame के हो जाएगा इसको df1 कहते हैं तो आप देखिएगा कि जब हम दो data sets को जोड रहे हैं तो क्या कर रहे हैं हम df1 dot shape करेंगे तो आप देखें कि 891 दोबारा हो गई ठीक है तो हमने दोनों data sets को जोड भी दिया तो यह हमारे पास पिछली जो थी वो हमारे पास 12 ट्रिप थी तो let me see इसको थोड़ा जोड़ा जोड़ा करता हूँ क्योंकि मैं numbering जो है उसे नहीं split data frame into two subsets 12 थी अब यह 13 भी आया जागी हमारे पास इसको बोलेंगे number 13 यह कहेंगे join two data sets ठीक हो गया यह हमने यहाँ पे दो data sets को join कर दिया 13 tips आप के पास हो गई है अब tip number 14 के पास चलते है 14 tip number क्या होगी उसको देखते है basically यहाँ पे join करने के बाद हम क्या कर सकते हैं हम different किसम की sorting भी कर सकते हैं values की लेकिन मैं यहाँ पे कहूँगा 14 number पे filtering a data set जैसे हम Excel में filters लगाते हैं यहाँ पे हमने कैसे करना है ठीक है हम सबसे पहले df.head करके देख लेंगे जो हमने उपर किया हुए क्यूं भला क्यूंकि बार-बार हमें run करने के ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो यह हमारे पास df data frame जो हमारा कश्ती वाला था वो आ गया ठीक है अब हमने इसको filter कैसे करना है ठीक है हमने सबसे पहले filter करने के लिए for example हमने देखना है कि sex वाले column में male, female और या इसके इलावा भी कोई unique value है के नहीं है ठीक है तो उसको देखने के लिए हम क्या करते है df.sex ठीक है .unique का function यूज़ करते है ठीक है तो उसने बता दिया कि यहाँ पे male और female ही है ज्यादा तर ठीक हो गया अब यहाँ पे unique का function से ही नहीं लगा इस वज़े से वैसे आ रहे था यह object नहीं function है sorry class नहीं यह function है तो male और female इसमें दो किसम के objects है ठीक हो गया अगर आप चाहते हैं कि आपने data सिर्फ और सिर्फ males का लेना है तो आप क्या करेंगे इसमें इसको करेंगे df इसके अंदर आप simply लिखेंगे df.sex ठीक है double equal to इसके अंदर लिखेंगे female तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ female का data आजाएगा यह देखें सारा का सारा data female का है तो जितनी female का data होगा वो यहाँ पे आजाएगा तो इस तरीके से आप filter कर सकते है के sex के अंदर जो सिर्फ female है वो मेरे पास data उनका आजाए ठीक है इसी तरीके से आप other categorical variable जैसे के class एक variable है आप उसको भी sort out कर सकते है कैसे करने है simply वो ही तरीक है df. इसके बाद हम करेंगे class.unique sorry unique ठीक है तो यहाँ पे क्या रहा था पी class है या class है df.class नहीं यह नहीं था यह हमने किया था df. यह और class आगी है ठीक है df.class ic क्यों भला क्योंकि column का नाम जो है वो हमारा basically उसे के साथ match कर वह ठीक है तो इस वज़ा से यह हमारे पास class की base पे हम unique values नहीं ले रहे ठीक है तो basically हम क्या करेंगे df.unique का function सारा लगा के देखते है क्या होता है error आ रही है तो हमें एक data frame के अंदर एक चीज़ चूज़ करना जरूरी है let me see यहाँ पे error क्या आ रही है तो अभी age को select करते है df.age dot unique ठीक है इसको देखते हैं क्या मसला आ रहा था इस पे तो यह age जितनी unique है वो variables आगे इसके fair के भी आगे embarked embarked यहाँ पे लिखते है embarked लिखेंगे तो आईए देखें s, c, q, n, n आगी अगर आप embarked town लिखते हैं तो data set के अंदर ही यह data set के column है आप उनको देख सकते हैं अगर आपने देखना है कि सिरफ southampton वाले हैं तो आप simply क्या करेंगे जैसे मैंने आपको बताया df इसके अंदर यह bracket open करके df.embarked town is equal to यहाँ पे southampton की values लगा देंगे और यह आपके पास सिरफ और सिरफ southampton वाली सारी values आजाएंगी ठीक है आप इसकी shape भी देख सकते हैं इसके end पे shape का argument लगाएं तो आपको पता चलेगा कि 644 लोग southampton से जो हैं वो move किये थे ठीक है अब एक की बजाए दो values भी दे सकते हैं आप जाते हैं कि सिरफ female जो southampton से move की है तो आपने क्या करना है आपने करना है df. ठीक है sorry df के बाद आपने list open कर लेनी है इसके अंदर आपने अब ये वाला paste करना है ठीक है ये एक करड़गर ही होगी इसके बाद आपने क्या करना है यहाँ पे और का sign लगाना है ये straight या mid slash भी से बोलते है या इसका क्या नाम है आप वो भी देख सकते है net पे search करें और देखें कि इसको बोलते क्या है ठीक है ठीक हो गया इसको हम और बोलते हैं basically अपनी data science के अंदर तो आपने क्या करना है इसके बाद आपने एक और यहां पे लिखना है df. एक और अर्गुमेंट देने यहां पे उसको बोलना है sex का dot sex equal to जिसमें सारी females हैं ठीक है तो आप देखें कि यहां पे आप जितनी values देते जाएंगे वो आगे आती जाएंगी तो basically यहां पे end पे एक bracket आ जाएंगी तो आप देखेंगे कि जो आपके पास यहां पे data आ रहा है वो सिरफ sorry just a minute यहां पे अगर end लगाएंगे तो हमारे पास सिरफ females हैंगी अगर आप चाहते हैं कि यहां पे और लगाएं तो आप अच्छा यहां पे आपके एक चीज़ समझाता हूँ मैं sorry तो मैंने क्या कहा कि इमबाग टाउन के अंदर जहां पे साउंट थैंटन से सिरफ females move की हैं ठीक है अगर data को इस तरीके से देखना है तो हम यह वाला argument लगाएंगे अगर मैं कहूं कि जो हमारे पास data आए वो आए यहां पे unique values हमने लेई थी कहां गई unique values यहां पे male female की थी इसके बाद अगर हम यहां पे embark town की unique values को दुबारा से देखें तो for example यहां पे अगर मैं print लिख दूँ तो यह दोनों चीज़ें यहां पे लिखी जाएंगी ठीक है तो देखें तो यहां पे हमारे पास print करके यह भी आगए Southampton अंचारबर कुइंस टाउन तो मैं कहता हूँ कि या तो Southampton से चली हो ठीक है और इसके बाद यहां पे हों सिरफ females अगर मैं यहां पे एक और argument लिखना चाहूँ for example मैं यहां पे कहूँ और और के बाद मैं यहां से इसको करूँ copy यह आपको एक चीज़ बताने लगों जरा गोर से देखिएगा यहां पे पेस्ट किया अब यहां पे और के बाद यहां पे end का sign लग जाएगा तो argument के अंदर हम क्या कर रहे हैं चेक कीज़ेगा हमने सबसे पहले लिखा है कि साउंट एम्टन से चलने वाले लोग या फिर दूसरा टाउन से हमने क्या लिखा है कुइन्स टाउन से यह दो जगां से जिन लोगों ने शिप के उपर सवार हुए थे टाइटैनिक की वो लोग हों लेकिन ओनली फीमेल हों ठीक है तो उस डेटा को अगर आपने लिखना है अब ऐसे और और एंड का यूज़ करेंगे एंड काहां पर आएगा जहांपे यह चंडिशन ऑर इन दोनों में से एक कंडिशन पूरी हो ठीक है जब इन दोनों में से एक पूरी करनी हमने चंडिशन तो हम और लगाएंगे, तो हम इसको देखते हैं, तो आप देखें कि Southampton और Quinzland, Quinstown, दोनों की values यहां पर आ रहे हैं, लेकिन यहां पर सिरफ female होना चाहिए, ठीक है, अब देखते हैं कि यहां पर male भी क्यों आ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमने यहां पर Quinstown की सिरफ females ली हैं आप खौर कीजिएगा, और Southampton के हमने male भी ले लिए हैं, तो यहां पर हम क्या करेंगे, ठीक है, यहां पर हम करेंगे, and, यहां पर भी अगर हम कर दें, let's see क्या बनते हैं, तो हमारे पास कोई भी ऐसा बन्दा नहीं, जो दो जगों से चला हो, ठीक है, तो यहां पर हम और ही लगाएंगे, और लगाने के बाद, कोशिश करते हैं इसको एक तरीके से resolve करने की, इसके अंदर भी, और इसके अंद यहां से चला हो, यहां से चला हो, मगर हों सिरफ females, तो यह देखें, एक bracket यहां से start की, और यहां से start की, तो यह एक argument यह बन गया, कि Queenstein या Southampton से हो, और दूसरा यह बन गया, अब आप देखिएगा, तो मारे पास सिरफ females होंगे, जो Southampton से और वहां से चलेंगी, तो इस त दिएफ, और दिएफ के अंदर, जिसमें, इंबाक्ट टाउन, ठीक है, इस इन, ठीक है, जिसके अंदर इंबाक्ट टाउन हमारा हो, queenstown, ठीक है, उसको dot head कर दो, ठीक है, तो यह देखिए, यह सिरफ queenstown वाले आ गए, जो पीछे हमने फार्मूला लगाया है, यह वाला, df.imbarktown, वो यहां पे हमने यह कहा कि इस data set में, पूरे के पूरे data set में, इंबाक्ट टाउन, जहां पे queenstown है, वो हमें बता दो, अगर आपने queenstown के इलावा कुछ और भी देखना है, तो इसी को तरीका लिखने का यह है, कि southampton, यह लेज़, तो आपके बास southampton भी आ गए, तो आप इस तरीके से हर column के अंदर unique values को भी देख सकते हैं, ठीक है, अब यहां पे आप दूसरे formula भी use कर सकते हैं, कि if this is greater than that or less than that, ठीक है, तो वो भी आप use कर सकते हैं, for example, यहां पे मैंने यह queenstown is equal to this लिखा, तो आप इस तरीके से categorical variable को कर सकते हैं, अब आपकी assignment यह है, कि आपने वो कैसे चीजें लेनी हैं, जिसके अंदर आप यह देखें, age का column more than 30 हो, ठीक है, for example, df इसके अंदर df.age is greater than 30, ठीक हो गया, तो यह देखें, आपके सामने 30 से उपर वाले आगे, मैंने सरफ यह काया कि जिसमें age उसकी 30 से उपर हो, अगर मैं यहां पे कहूँ के less than 30 हो, आप देखें नीचे change देखेंगा age के column में आती, तो यह देखें, less than 30 वाले सारे लोग आगे, अगर आपने देखन हैं, तो इसको आप कर सकते हैं, कि 15 से ज्यादा कितने लोग हैं, ठीक है, और अगर आपने देखना है कि 15 से कम कितने हैं, यानि कि 18 से कम कितने हैं, तो simple से argument है, यह देखें, लेकिन यह data science के अंदर बड़े helpful होते हैं, अगर आप से कोई पूछे ना कभी, कि tightening में जितने data set ह यह condition लगा के मुझे बताओ कि कितना data हमारे पास बाचता है, so you can do by this technique, जिसको हम filtering बोलते हैं, axle के filtration से बहुत ही अच्छी technique है, क्योंकि axle के अंदर different किसम के हम tools use करते हैं, next हम move करते हैं, क्योंकि filtration एक अच्छा अच्छा topic है, इस पर मैंने इस पर ज्यादा time लगा है, अब हम हम अपनी tip number 15 पर जाते हैं, ठीक है, tip number 15, filtering by large categories, ठीक है, यह भी filtration की एक technique है, लेकिन इसके अंदर हमने large categories वाले चीजें लेनी है, कैसे, for example, हमारे पास जो data है, ठीक है, उसकी value count देखते हैं, ठीक है, for example, अब देखते हैं, के, df. simple is that, इसमें देखते हैं, इंबाग town, ठीक है, इसके बाद, फिर हमने लगाना है, value counts, ठीक होगा, इसके अंदर क्या होगा, आप देखें, के Southampton से चले हैं, 64 वाले, 644, चर्डबुर्ग से चलें इतने और इस से चलें इतने, तो बजाए इसके य तो इंबाग town में कितने count हुए, ये आगया, अगर आपने यहीं पर change करें, sex को, तो आपको पता चलेगा, male कितने, female कितने, ठीक है, unique values भी आगी है, और count भी आगया, दोनों साथ आगी, age को करेंगे, तो आपको पता चले गया कितने हैं, 27 वाले कितने, 26 वाले कितने हैं, त simple is that, तो आप counts वाले function को utilize करके, आप सारे काम कर सकते हैं, अब अगर यहां पर n large, मैं कहता हूँ, कि सिर्फ दो जो largest number हैं, वो आएं, तो वो आपको बता देगा, कि 30 और 27 सबसे ज्यादा बंदे हैं, 30 age के और 27 age के, अगर मैं कहता हूँ, कि top 3 आएं ज्यादा, तो आपने य largest, largest count जिसका है, 30 के 24 हैं, 30 साल के, 27 साल के 22 हैं, और 26 साल वाले 18 लोग हैं, ठीक है, तो इस तरीके से पर largest to downward भी जा सकते हैं, आपको पूरे data set को filter करने के और गिनने के ज़रूरत नहीं, you can just actually use this n largest command और इसके तुरू आप पता कर सकते हैं, अब अगर आपने index भी लिखना है यहां पे, तो आप वो भी कर सकते हैं, वो क्या करेगा, यह देखें, तो वो ही number वो आपको बता रहा है कि 24, 22 और 18, top 3 जो categories है, वो 24, 22, 18 तो यह इस तरीके से आप n largest भी जो है, उसे utilize कर सकते हैं, ठीक हो गया, तो अगर आपने, एक और तरीके से हम इसको देखते हैं, अब मैं इसको counts के equal कर लेता हूँ, ठीक है, एक object बना लिया, अब counts के आगे मैं function लगाता हूँ, and large वाला, ठीक है, largest, top 3, तो यह देखें, काम यह भी वो ही कर रहा है, लेकिन अगर मैं इसके साथ में index लगा देता हूँ, तो यह देखें, इस तरीके से आगया, और यह float number है, उनको sequence wise आपको बता रहा है, ठीक है, यह देखें, sequence wise बता रहा है, ठीक हो गया, अब इसी तरीके से अगर आपने class को यहाँ पर रखना है, अगर class यहाँ पर count होता है, तो class यसी, अगर यह चलता है, तो नहीं, वो error आ रही है, क्योंकि class का argument नहीं आ सकता है, यह इसका built-in function है, शायद आपको याद हो जो मैंने आपको start-start वाली चीज़ों में यह सारी बातें बताई थी, who, who कर लेते हैं यहाँ पर, who क्या चीज़ है, उसको देखते हैं, यहाँ पर लिखता हूँ मैं, who, तो आप देखिएगा, कि man, woman और child, यह तीन किसम के सबसे जदा बंदे थे फिर औरते हैं थी, फिर बच्चे थे, Titanic के अंदर सवार, तो आप इस तरीके से बड़े अराम से यह सारी चीज़ें देख सकते हैं कि कौन सी चीज़ किस तरीके से सेट हो रही है, एक और इस पर finally एक command में आपको और बताता हूँ, df. आप इसमें simply करें, sex, नहीं, sex रहने इंबाक्ट टाउन कर लें, और इसके बाद is in, इसके बाद counts के अंदर, counts के अंदर, आप देखें, dot and largest करने के बाद, top 3 ले ले लें और उसको index करके head कर लें, अब मैंने यहां पर क्या किया है, इंबाक्ट टाउन के अंदर, जो largest count है, वो मैंने देखना चागा, तो मेरे प करेगा, यह वाला, लेट सी, तो यह देखें, अब हुआ क्या है, कि आपके पास, basically, index में वो चीज़ें आखी है, जिसके अंदर largest 3 count है, मतलब, के, यह हू के अंदर, man, woman और child, इसमें सारे data आगे, अगर मैं कहता हूँ कि सिरफ top 1 category वाले, जिसके नंबर ज्यादा है, वो आ छिए, ठीक हो गया, ओसमें कहा है, man, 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 बैनी यह नी निका की आदमी यू लाओ, यहां पर, मैनी यह कहा, कि इस kolum में, जिसके number ज्यादा हैं, उसी को सिरफ show करो, अगर मैं कहूँ, इस kolum में, तो top class की दो चीज़ें, उसी को सिरफ show करो, यहां तो यह इस तरीके से आप इसको handle कर लेंगे now we will start with the 16th one 16 के अंदर क्या है जी वो देखते है 16 नंबर जो होगी हम उसे देखेंगे कि हमने किस तरीके से एक string को multiple columns के अंदर convert करना है splitting a string into multiple columns यह तब use होती है जब हमारे पास एक या एक से ज्यादा data frame के तरीके से बताएगी है यह हूँ चीज़ें for example मैं आपको मिसाल कभी देखाता हूँ यहाँ पे सबसे पहले करने है import libraries ठीक है जिसमें import pandas as pd करने के बाद हमने data set बना लिया यह मैं data set यहाँ पे copy करता हूँ data frame बनाया हमने data frame के अंदर pd.dataframe इसके बाद name हमने name बताया तो यहाँ पे यह तीन name दिये गे है location बताया तो यहाँ पे तीन location है आप इसको अपने नामों के साथ भी change कर सकते हैं for example मैं यहाँ पे कहता हूँ मुहम्मद एहमद रजा ठीक है यहाँ पे लिखते है अली अफजल यह मेरे दोस्तों के नाम है सजाद अली सजाद अली यह देखें खुदबा खुद आ गया यहाँ पे मैं लिखता हूँ for example कोई भी एक नाम अबुबक्र हो गया फिर इसके बाद location में आ जाएं जी यहाँ पे मैं लिखता हूँ लाहौर पाकिस्तान यहाँ पे लिखता हूँ मैं इसके location सरगोदा पाकिस्तान और यहाँ पे इसके location मैं next वाले की लिखूंगा कराची कॉमा पाकिस्तान ठीक है अब यहाँ पे देखिएगा इसको हमने inverted कॉमा इसके अंदर लिख लेना है string में तो इस तरीके से हमारा यह डेटा फ्रेम बन गया अब डेटा फ्रेम को देखने के लिए आपको पता है क्या करना होता है basically all array must be of the same length क्या मसला है जी यहाँ पे name ये है जी मुहमद अहमद रजाली अफजल सज्जाद अली अब उबबकर चार नाम थे तो तीन array मैंने बना दी है तो यहाँ पे इसको मैं कर देता हूं हैंबर्ग जर्मिनी ठीक हो गया क्योंकि हमने ओपर चार बनाई थी values तो यहाँ पे भी चार बनाएंगे तो इस तरीके से हमारे पास location आगी ठीक है जी अब इनको split कैसे करने है split करने के लिए सबसे पहले हमने जो चीज यूज़ करने है वो यह है कि यह first name है for example ठीक है और यह last name है ठीक है अगर हम इसको भी एहमद रजा कर लें क्योंकि भी हमारे पास first name and last name आ जाएगा ठीक है तो यह name आ गया हमारे पास और यह location है city and country हमने इनको इसमें split करना है अग्सर हमारे पास data ऐसे आता है लेकिन जब हम उसे utilize करने के कोशिच करते है then we have to actually split that data into different things for example मैं यहां पर करता हूँ df.name हमने इसको convert करना है क्योंकि name मेरे पास छोटे वाला था फिर इसके बाद dot str यह string है ठीक है फिर इसके बाद इसको string.split के अंदर convert करना है convert करने के लिए separation क्या होनी चाहिए अब मैं आपको दिखाता हूँ sorry expand separation किस चीज़ से separate करने मैं कहता हूँ कि यहां पर एहमद के बाद space है तो space मैं यहां पर लगाता हूँ यह देखी यहां पर space लगी इसके बाद इसको head करके देख लेते हैं यह मुझे co-pilot बता रहा है let's see क्या बनता है तो आप यह देखें यह इस तरह से इसको convert कर देगा एहमद कौमा रजा, अली कौमा अफजल, सज्जाद कौमा अली, अबू कौमा बकर तो इस तरह से हम इसको change कर देते हैं अब अगर इसके आगे मैं लगाऊं expand is equal to true तो expand true करने के बाद क्या होगा यह पूरे का पूरा change हो जाएगा, देखें जरा, यहां पर हमने df is equal to, यह किया, let me see, boolean has not, just a minute, इसको हमने, wait, यहां वे के मसला आ रहा है df is equal to, boolean object has no attribute name, oh I see, that's the point, इसको हमने बनाया इसको हमने यहां पर किया ऐसे, तो df करके देखते हैं, अब यहां पर split तो हो गया, expand हमने true भी कर दिया यहां पर string split करने के बाद, एक bracket यहां प्यानी था, और इसके अंदर इसको expand करना था, हमने basically, ठीक है और यहां प्याना था, कॉमा, तो यह हमने इसको expand कर दिया, अब देखें, यह हमारे पास एहमद अलइदा आ गया, और रजा अलइदा, first name and last name करके आ अगया, ठीक है, अब अगर हम df को देखते हैं, तो यहां पर changes नहीं आई, क्यों? क्योंके हमने उसके अंदर change की ही नही मैं यहां पे जो पहली change लिखूंगा, उसे बोलूँगा, first name, first underscore name, फिर दूसरे वाला लिखूंगा, last underscore name, is equal to df, फ्लाँ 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 ठीक हो गया, अब आप देखेंगा क्या change आती है, यहां पर अगर मैं df को लिखता हूं, इसको म यहां से, तो अब आप देखेंगा क्या change आती है, तो यह name था पहले, location थी, लेकिन at the end मैंने first name और last name को separate करके लिख दिया, इसको किया तो इसने सिरफ values दिन के क्या होगा, लेकिन जब हमने update किया, तो यह column add हो गए है, किस चीज़ के अंदर, इस चीज़ के अंदर, तो basically मै आपको दोनों चीज़ें दुबारा से दिखा देता हूँ, ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि हमने किया क्या है यहां पर, तो यहां पर, सबसे पहले हमने data frame बनाया, data frame बनाने के बाद, यहां पर मैं लिखता हूँ, splitting a column, ठीक है, into two columns, यह मैंने split किया, इसको दो column में, adding those splits into new columns, ठीक है, वो किया, तो वो देखें, हमारे पास आ गया new column के अंदर, तो इस तरीके से आप different चीज़ों को expand कर सकते हैं, expand करने के बाद, अब दूसरी जो assignment आपकी, आपने क्या करना है, मैंने name को कर दी, आपने location को expand करना है, simple यही formula है, ठीक है, आपने location को expand करना है, ठीक ह अब अगर यहां पे मैं आपको करके भी दिखाऊँ, तो आप भी देखिएगा, यहां पे वीडियो pause करके, खुद से करने की खोशिश करेंए, अधर्वाइस मैं भी आपको करके दिखाऊँगा, तो यहां पे मैं लिखता हूँ, location.spring, उसको कर दिया, और location हमारे पास comma के सा country, यह देखिएगा आप, वो ही df है, तो उसके अंदर जो location थी, वो city and country में convert हो गई है, अब इसको आपने इस तरीके से लिखने के बाद, अब आगे चलते हैं, कि ऐसी series के बाद, जब आपने इसको कर ली है, अब df को equal to, आपने किसके रखने है, df equal to, df double string, इसके अंदर जो जो आपके column name आप चाहते हैं, वो रखते हैं आपने, ठीक है, मतलब मैं चाहता हूँ कि पहला column name ये वला आज़े, यहां पे ऐसे, और दूसरा column name हमारे पास आज़े, last name और city and country, df dot, ठीक है, तो अब ये देखे, मैंने क्या किया, अब refine कर ली अपनी, refine data manipulation, refine data manipulation, हमने ज सिरफ और सिरफ क्या है, जना आप, चाहर column आगे, तो basically हमने सबसे पहले एक data frame बना है, उसको split किया, split करने के बाद new column add किया, और new column को फिर select कर लिया, तो same data से हमारे पास, यह वला data set जो है, यहां पे आजएगा, ठीक है, अब यहां पे आपने देख लिया, कि इस तरीके से हमारे पास data set आजाएगा, अब यह tip जो है, यह बड़ी ज्यादा use होती, split करना strings को, क्योंकि बहुत ज्यादा लोग जो time series पे काम करते हैं, उनको यह मसले बढ़े आते हैं, then हम चलते हैं, अपने tip number 17 पे, ठीक है, tip number 17 जो है, बहुत easy है, हमने इसमें aggregate करना है, 17-aggregate by multiple groups, या functions, कैसे aggregate करना है, simply, for example, मैं यहाँ पे, एक निया data set जो है, import करता हूँ, सबसे पहले, libraries import की, import, import pandas as pd, ठीक है जी, import numpy as np, cbon as sns, बस यह cbon वाली कर लेते हैं, और pandas वाली कर लेते हैं, अब यहाँ पे हमने, import data set, data set import किया, sdf is equal to, tips का data है हमारे पास, या हम titanic का कर लेते हैं, ठीक है जी, यह data set import किया, इसको देख लिया बाद में, जो simple हमारी terminologies चलती है, यह हमारे पास data set आ गया, अब इसी data set के अंदर, अब हमने multiple functions के साथ इसको, जो है वो हमने, check करना है किस तरीके से हम इसको group कर सकते हैं, ठीक हो गया, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, df.groupby, groupby.who.count, अब हमने group क्या करना है, who के साथ, मतलब man है, woman है, क्या है, तो यह देखें, who में आ जाएगा child, man, woman, अब सिरफ हमारे पास data किस चीज़ का आया, इसके अंदर जो हमने group बनाए है, ठीक है, मतलब मैं कहता हूँ के Titanic पे सिरफ उनका data बताओ, जो child group था, एक group, child का, दूसरा man का, तीसरा woman का, अगर मैं कहूँ के male और female का data बताओ, तो sex लेखेंगे यहां पे, तो यह देखें, सिरफ male और female का data आएगा, ठीक है, तो यह count आ जागा कि कितनी कितनी चीज़ें इसके अंदर, कितनी कितनी रोज के अंदर मौजूद है, ठीक है, तो अब अगर इसको देखा जाए, तो इस तरीके से हम group by करने के बाद, यहां पे head का function भी लगा सकते हैं, ठीक है, तो यह हमारे पास इस तरीके से head आ जाएगा, किस चीज़ का, male and female का, ठीक हो गया, group by male and female, लेकिन basically हमारे पास जो चीज़ यहां पे ज्यादा चलती है, that is equal to count function, ठीक है, dot count, तो हमने सिर्फ देखना होता है कि इस group के अंदर किस तरीके से यह सारी चीज़ें चल रही हैं, अब इसके बाद यह तो हमने कर लिया group, अब group के बाद हमने एक और चीज़ करनी होती है, अब इसके अंदर combine करते हैं output को of a data frame, कैसे combine करते हैं, for example, यहां पे हम इसके बाद लिखते हैं, df.groupby, groupby के अंदर who लिखने के बाद count लिखने से पहले, हम यहां पे sum अगर करें, let's see, क्या बनता है, तो हमारे पास यह इस तरीके से इनका sum आ जागा, डिफरेंट चीज़ों का, ठीक है, अब इसके बाद अगर हम यहां पे basically length देखते हैं, इसकी count function भी हो गया, ठीक है, अब length देखते हैं, यहां पे len, इसके अंदर हम लिखते हैं, df. और इसके बाद हम लिखते हैं, sex, ठीक है, तो यह देखें, 891 टोटल हैं हमारे पास, ठीक है, अब अगर इसको df.group by who के साथ लिखें, तो देखते हैं क्या changes आती हैं, let's see, ठीक है, तो हमारे पास 3 आ रही हैं, तरह के हैं, child, man and woman, अगर मैं यहां पर sex लिखूँगा, तो मेरे पास, सिर्फ और सिर्फ दो आएंगे, क्योंके male and female हैं, तो number of categories इसके अंदर कितनी हैं, यह इसको check करने का बेहतरीन तरीक है, अब fair कि में अगर हम लिखेंगे, तो आप देखें, फिर जो हमारे पास 248 किसम के हैं, change हो रही है, ठीक है, इसे तरीके से अगर हम P class लिखेंगे, P इसका बड़ा है के छोटा है, let me see, P छोटा है, तो यहां पर तीन आएंगे classes, ठीक है, first class, second class, जो middle class है, या कुछ P इसके तरीके से, आप देख सकते हैं, economy बगर आती है, ठीक है जी, तो यहां पर, transform अगर हम इसको करते हैं, for example, another function is, के हम, let me see, यहां पर, अब हम df.head करके देखते हैं, क्या क्या चीज़ थीज़ है, ठीक है, यह करने के बाद, आप देखें, हमने हमारे पास, हमने पहले किया था, df. अब इसके अंदर हमने किया था, group by, group by के अंदर हमने सिर्फ who लिखा था, ठीक है, अब अगर हम इसके अंदर, दो values दे, for example, मैं यहां पर लिखता हूँ, sex, ठीक है, फिर मैं यहां पर लिखता हूँ, दूसरी value हमारे पास, p class, ठीक है जी, फिर तीसरी value मैं लिखता हूँ, यहां पर, who, तो आप देखेगा, अब हमारे पास क्या होता है, let me see, dot, count function, तो यह देखें, हमारे पास इस तरीके से group बन गए, सबसे पहले हमने देखना है कि, male और female के हैं, sex की base पे, फिर दूसरा group हमारा बन गया, male और female के अंदर, यह check करें, male और female के अंदर हमारे पास, first, second और तीन, जो तीसरी class है, यह तीनों class के अंदर कैसे कैसे मुझूद है, male के अंदर कैसे है, फिर हर कैटेगरी के अंदर, child, woman, child, woman, यहां पे child, male आजागा, क्योंकि जारी बात है, female कभी भी male नहीं हो सकता न, तो इस वाले से देख लें आप, फिर अगर आप यहां पे लिखें, adult, तो आप देखें कि, यहां पे हमारे पास, let me see, यहां पे adult underscore male आना था, तो यह देखें आप, तो यहां पे true आएगा, और यहां पे false आएगा, क्योंकि फिमेल के अंदर, जारी बात है, adult male की नहीं कैटेगरी होगी, अगर हम embarked लिखते हैं, यहां पे embarked, तो आप देखें, आपको पता चल जाएगा, कि आपने कहां से data जो लिया है, और उसका group कैसा बन रहा है, for example, यहां पे अगर आप से कोई पूछता है, कि male और female कहां कहां से, कैसे कैसे embarked होएं, तो आप यहां पे बता सकते हैं, C, Q, S, Queensland, Southampton, और C, Chorgery, तो इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं, तो group Y का function जो aggregate का function आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, group Y की और भी मैंने बहुत सारी examples, हमारी pandas के पिछले tutorials के अंदर मैंने बताई हैं, please go ahead and check that out, जिसका link जो है description के अंदर दिया हुआ है, जिसमें python का चिला पूरे का पूरा मुझूद है, तो यहां तक हमने यह देखा कि group Y function को किस तरीके से यूज़ करते हैं, अब आगे हम चलते हैं कि हमने किस तरीके से specific rows और columns को select करना है, मैंने आपको पहले भी बताया था, लेकिन अभी मैं क्यों बता रहा है क्योंकि यह बहुत ज्यादा यूज़ होता है machine learning के अलगोरिफम के अंदर, तो इसको दुबारा से check करते हैं कि specific rows and columns के अंदर हमने select specific rows or columns ठीक है, इसको कैसे करना है, सबसे पहले वही चीज है हमारे पास df जो data frame और ready पड़ा हुआ है, हम उसको देखते हैं तो यहाँ पे हमारे पास df का पूरा data frame हमारे पास आ चुक है जो हमने पहले किया था, अब हमने क्या करना है, इसके अंदर basically इसके अंदर हमने check करना है किस तरीके से हम किसी चीज़ों को select करते हैं, df.head मैं पहले करता हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा इसको देखना है कि मैं किस तरीके से कौन-कौन सी चीज़ select कर सकता हूँ, ठीक है, df.head कर लिया, अब मैं चाहता हूँ कि मेरे पास survived और fair आए ठीक है या मेरे पास sex आए और साथ में class आ जाए ठीक है तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा select करने के लिए df. यह column select कर रहा हूँ मैं df इसके अंदर हम लिखेंगे double और इसके अंदर मैं लगाऊंगा sex, इसके अंदर class तो आप देखिएगा अब क्या होता है तो यह मेरे पास सिरफ दो classes आगी मैंने यहाँ पर key किया क्या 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 पंजाबी हूँ ना तो यह जो मैंने अभी बोला है time stamp के साथ बताईए का मुझे यहाँ पर sex and class मैंने दो group बुना तो इस तरीके से आप इसको लिखते जा सकते हैं अगर आप आपने basically यह तो होगे आपने column select की है अब अगर row select करनी है वो कैसे करेंगे for example मैं यहाँ पर लिखता हूँ df.head तो मेरे पास यह एक यहाँ पर simply बलके df.describe कर लेता हूँ describe से ज़रा ज्यादा easy हो जाएगा आपको समझना यह मेरे पास एक data frame बन गया ठीक है अब इसमें यह वाली rows है ठीक है और यह इसके column है अब अगर मैं यहाँ से इसी के अंदर specific rows select करना चाहता हूँ तो मैं लगाँगो lock function लो c function इसके अंदर मैं names लिखूँगा specific rows के minimum 25% 50% 75% and maximum यहाँ पर मैं लिखता हूँ minimum ठीक है फिर आगे मैं लिखता हूँ 25% फिर मैं लिखता हूँ 50% यह मैं क्यों लगा रहा हूँ ठीक है इसके बाद लिखता हूँ 75% इसी के अंदर ही और फिर end पर maximum maximum तो मैंने simple or simply क्या किया सिर्फ वो column select है अब यहाँ पर error आ रही है वो क्यों आ रही है you should know कि जब आपने ज्यादा columns लिखने है तो then you have to manage this you have to put this two dimensional array thing double square bracket लगा देनी है अब यहाँ पर देखें आप minimum से maximum तक मैंने लिए अब इसी चीज़ को करने का दूसरा तरीका भला क्या है यहाँ पर लिखते हैं और इसको करने के बाद हम यहाँ पर simple वो ही formula लिखते है जो हमने अभी यूज किया ठीक है यह सारे का सारा formula लिया या argument लिया या जो भी आपके हैं लिखा और यहाँ से मैंने यह लिखने की ब लो और bracket एक कर ली अब आप देखिएगा इसको मैं comment out करता हूँ यहाँ से comment out करने के बाद सिर्फ यह वाला चलेगा और देखें same हमारे पास results आ रहे हैं तो इस तरीके से एक column से दूसरे तक जो भी select करना है अगर आप एक row से दूसरी row तक जो भी select करना है वो आप लिख सक हूँ तो इस तरीके से हमारे पास specific number of columns जो हैं वो आजाते हैं अगर आप सोरी rows आजाती हैं अगर आपने number of column नहीं लेने तो आप इस तरीके से लिखेंगे अगर आपने number of columns भी select करने हैं then you will do something like this same formula यहाँ पे लगाना है comma comma लगाने के बाद अगर इसको आप खली छोड़त हैं तो look क्या होता है सिर्फ सारे के सारे column आ रहे हैं लेकिन मैं चाहता हूँ सिर्फ survived वाला आए ठीक है तो मैं क्या करूंगा यहां पे लिखूंगा survived ठीक है अब देखिए ख़रा तो यह सिर्फ survived वाला आ गया अगर मैं कहूं कि यहां पे survived के साथ साथ इसके अंदर एक औ औरम कॉलम हमारे पास है जिसका नम है age तो मैं अशे लिकुँगाbilir अगर मैं चाहता हूं सर्वाइव से लेकर फ़ियर तक सारे के सारे आए क्या सिर्वाइब से लेकर एज तक आए ताक तीन कॉलम बनते हैं तो मैं इसमें column लगा दूँगा तो तीन column आ जाने चाहिए यहाँ पर यह इसको remove करके तो यह देखिया हूँ तो इस तरीके से आप column और rows को select कर सकते हैं based on your idea कि आपने करना क्या है ठीक है तो इसे ऐसे select करने का बहुत ज़्यादा यह होता है कि जब आपने machine learning का algorithm select करने होते है तो आप उसमें features को basically इसी तरीके से check करते हैं और इसी तरीके से आप उसे लिखते हैं ठीक है जी अब इसी को आगे लेके चलते हैं हमारी tips and tricks को ही हमने यहाँ पे 18 देखनी है 18 के बाद इस तरह इसी को select करने के और भी index series को कैसे करना है reshape ठीक है उसको करने के लिए यहाँ पर इसको बड़े आर के साथ लिख देते है multi index series को हमने किस तरीके से check करना है अब titanic का data frame है जो मैं दुबारा से यहाँ पर लिख लेता हूँ तो यह देखें यह titanic का data frame हमारे पास already मजूद था df.survive.mean सिर्फ survive का mean कितना है यह मेरे पास इसका mean आ गया अगर मैं इसी column के इसी argument के अंदर यहाँ पे लिख दूँ group by जो मैंने पहले भी आपको दिखाया था group by यहाँ पे इसके अंदर group by के अंदर लिखूं sex तो आप देखें का क्या होता है यह same mean आया है survived का mean आया है same का लेकिन female और male का separate हो गया है ठीक है यह total survival mean है कि कितने percent survive किया 38% ठीक है chances जो है survival के female का 74% है क्यों यह आपको भी पता है कि female और बच्चे जो है वो पहले वो कह देते हैं कि आप पहले बच्चे और और ओरते जाएंगी survive के लिए फिर बाद में male जाएंगी तो इसी वज़ाँ से male का जो है अक्सर जंग में भी यही होता है या कुछ चीज सानिया हो एमर्जन्सी हो तो बच्चे और females को ज्यादा prefer किया जाता है तो इस वज़ाँ से survivor rate उनका ज्यादा है और male का कम में तो इस तरीके से आप उसे group कर सकते है अब अगर इसी चीज को मैं दुबारा से यहाँ पे इसके साथ साथ एक और लिखूं और उसका नाम कर दे हम p class तो इसके पीछे आपको पता है जब हमने दो argument यूज़ करने हो तो square brackets यूज़ करके उसको लिस्ट के अंदर हम लेगा आते है तो यह देखें अब sex भी आ रहा है p class भी आ रहा है first class, second class या economy या third class जो भी उन्होंने लिखी हुई है हम इसको class में भी कर सकते थे p class की बज़ाए class में भी कर सकते हैं अब अगर यह mean आपको इस तरीके से मिल रहा है यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है तो आप इसको एक और तरीके से भी कर सकते है वो क्या है, यहाँ पे सिर्फ इस mean के end पे unstack लिखते है ठीक है unstack तो क्या होगा just a minute, यहाँ पे को मसला चल रहा है let me see कि क्या issue है unstack यह क्यों नहीं चल रहा mean oh I see, यह और रेड़ी ही unstacked है I guess P class, let me see खेर, यह मेरे ख्याल से इसके अंदर कुछ चेंजी आई है तो basically यह आपको इस तरीके से stack बता रहा है सारा कुछ ठीक है, अगर आप इसको unstack करेंगे तो unstack method से convenient reshape multi-index series जो है वो data frame के अंदर convert हो सकती है लेकिन अभी यहाँ पे unstack function नहीं चल रहा है, I will see अगर आप लोग के पास चड़ रहा है तो please comment section में जरूर बताए कि unstack से function से क्या इसमें changes आ रही है या आप अपनी assignment समझ लें क्योंकि मेरे पास काम नहीं कर रहा है और मैं इस error को resolve करने कोशिकरता हूँ, next meeting में आपको बताता हूँ कि किस तरीके से categorical data में convert करना है, continuous to categorical data conversion ठीक है, कैसे करना है, simple है df.head, हमारे पास continuous data यहां पे कौन सा है उसको देखते है हमारे पास continuous data यहां पे for example age का है, ठीक है हम यहां पे करते है df.age.head ठीक है, यह हमारे पास data है इसको पहले देखते हैं, तो यह हमारे पास इस तरीके से age का factor आ जाता है अब आपको पता है, कि हम age के factor को अच्छे तरीके से different जगों पे convert कर सकते हैं ठीक है, कैसे for example 18 से उपर जो होगा उसे adult कह देंगे, ठीक है और adult की भी दो किसमें कर देंगे, child की 18 से नीचे कर देंगे तो इस तरीके से हम line define करेंगे, for example, pd.cut का एक function यूज़ करते हैं करने के बाद, यहां पे लिखेंगे, df.age, इसके bins बनाएंगे हम, ठीक है bins is equal to, bins के अंदर 0, फिर उसके बाद 18 years, 25 years, 99 years, ठीक है तो इस तरीके से बनाने के बाद उसको labels बनाएंगे हम, labels भी करेंगे labels is equal to, bins के labels जो हैं हमारे, 0 से 18 तक जो होगा, उसे हम बोलेंगे child ठीक है, फिर उसके बाद young adult बोल देते हैं, फिर उसके बाद adult बोल देते हैं, ठीक है adult बोल देते हैं उसे, और let's see कि यह कैसा काम करता है, ठीक है इसको dot head करके check भी कर लेते हैं, तो यह हमने bins बना दी है, different किसम की इसको हम बोलते हैं, creating bins, ठीक है, तो bins बनाने के बाद आप देखें कि यहां पे क्या हुआ है, कि हमारा जो data है ना, वो basically convert हो चुका है, different arguments के अंदर, मतलब यहां पे young adult, दूसरा adult, तीसरा adult, तो age जो है, वो change हो चुकी है, ठीक है, तो अगर हम यहां पे देखें, df को दुबारा से head करके, तो यहां पे age आपके पास यही आ रही होगी, लेकिन हमने यहां पे उसका एक argument बना दिया, जिसको हमने उसकी age को convert कर दिया, तीन डिफरेंट किस्मों के अंदर, तो आप वो ही formula को, अगर आप दुबारा से यहां पे लगाएं, तो इसको बोलते है new age, ठीक है, age, इसके, sorry, df, इसके आगे, new age, यह करने के बाद, let's see, मैं try मारने लगा हूँ अगर यह काम करती है, अगर नहीं करेगी, तो we will see what we can do, यह इसके अंदर एक नया column add किया, और सारे का सारा यह वाला formula उठा के यहां तक इसको लगा दिया, ठीक है, let's see क्या बनते है, तो यहां पे new age का एक column extra बनना चाहिए, यह यहां पे new age का बन गया नया column, तो हुआ क्या है, basically, new age, age की base पे हमने एक categorical column बना के उसके अंदर add कर दिया है, ठीक है, तो simply इस तरीके से आप नया categorical elements जो है, उसे बना के add कर सकते हैं, जिसका सबसे बड़ा advantage यह होता है, कि जब भी आप कोई ऐसा काम करते हैं, तो आप basically different किसम के categorical elements को use करते हैं, ठीक है, अगर आप से कोई पूछेगा थे इतने बंदे फौत हुएं, उसमें से बच्चों का क्या था, कितने बच्चे थे, क्या चीज़ थी, adult कितने थे और दूसरे कितनी चीज़ थे, यह सारा कुछ आप इस तरीके से बता सकते हैं, नेक्स अगली tip पे हम चलते हैं, जो बहुत ही easy है, तो वो क्या है, कि, let me see, के, one set of values को दूसरी में कैसे convert करना है, 21 नमबर जो tip है हमारी, 21-convert one set of values into another one, इसमें हम करने के अवाले हैं, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, दर अगवर से देखिएगा, कि हमने simply, for example, हमारे पास df.sex.head का data हमारे पास क्या है, उसको देखते हैं, male, female, female, male, female, इस तरीके से आता है, लेकिन अगर हम, number इसके add करना चाहें, for example, male को zero करना चाहें, और female को one करना चाहें, तो हम क्या करेंगे, ठीक है, इसको हम करेंगे, df.sex.map, map करने के बाद, इसके अंदर हम dictionary एक add करेंगे, जिसके अंदर male को हम zero बोल देंगे, और, कॉमा, female को, हम one बोल देंगे, ठीक है, हमने किया क्या है, बेसिकली, हमने, sorry, male को zero, और female को one, तो इस तरीके से हम कर रहे हैं, तो आप देखें, यहां पे क्या हुआ है, जहां जहां पे male था, वो zero में हो गया, वहां वहां पे, जहां पे नहीं था, वो one में हो गया, तो simple हमने क्या किया है, string को continuous या number में convert किया है, तो अब यहां पे अगर हम df, इसके अंदर एक निया column बनाएं, df के अंदर उसका हम बोले, sex underscore number, ठीक है, तो इसको equal to करके ऐसे करेंगे, तो आपका df के अंदर एक निया column बन गया होगा, let's see, तो यह देखें, हमने sex यहां पे male था, वहां पे zero कर दिया, female पे one कर दिया, अब यहां पे तो change नहीं हुई, तो कहां पे हुई होगी, बिलकुल ठीक, यहां पे एक निया column add हो गया, तो इस तरीके से हम feature engineering भी इसे बोलते हैं, तो feature engineering क्या होती है, basically features को select करते हैं, उसको check करते हैं, और उसको different किसम की encoding के अंदर convert कर देते हैं, ठीक है, अब होता क्या है, कि जब आप different किसम की encoding के अंदर convert करते हैं, तो आपको बहुत सारे काम करने पड़ते हैं, basically आपको numbers में convert करना पड़ता है, hot encoding करने पड़ते हैं, अब ये तो हो गया कि दो values थी हैं, अगर हमारे पास 10 से 11 values हों, तो सभी के नाम थोड़ी ना लिखने हैं, कि इसको ये कर दो, इसको ये कर दो, ठीक है, तो हम उसके लिए क्या करने वाले हैं, उसके लिए अब ये देखते हैं, कि हमने क्या करना है, for example, यहां पे df. ठीक है, मैं यहां पे embarked, embarked, इसको देखता हूं, dot, head करता हूं, let's see, तो यह देखें, sc, s, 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 इस तरीके से चल रहा है, ठीक है, तो अगर मैं यहां पे, embarked.count, यह चैट करूं, तो आप देखें, 889 है, ठीक है, अब यहां पे, यह सारी values इस तरीके से हैं, अगर हम unique लिखे हैं, इसके आगे, तो हमारे पास आ रहागा, sc, c, q, n, n, ठीक है, तो यह तीन किसम की values हैं, अब अगर आप इस सबी को convert करना चाहते हैं, तो you will use a function called df.embarked, embarked के बाद, यहां पे आप करेंगे factorize, factorize function use करने के बाद, आप इसको खाली छोड़ देंगे, और दूसरे वाले क 1, 2, 3, जो भी उसका आता हुआ, वो होते जाएंगे, ठीक है, अब अगर आप को इस तरह नहीं समझ आ रही, तो basically मैं क्या करता हूँ, df के अंदर, embarked का, इस तरीके से बनाने के बाद, इसको underscore number कर देता हूँ, ठीक है, एक नया column add कर देते हैं, data set के अंदर, तो let's see के यह add हो के क्या करता है, यह देखें, embarked था ना, हमारे पास sc, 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 something like that, तो यहाँ पर देखें आप, 0, 1, तो नीचे तक जाते जाएंगे, तो 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ऐसे होता जाएगा, यहाँ पर 15 values को head करते हैं, तो यह देखेंगा, यहाँ पर, 0 से लेके, नीचे तक 2, 1, 2 different किसम की चीजों में convert हो जाता है, तो आप इस तरीके से hot encoding कर सकते हैं, बजाए इसके कि आप सिर्फ सारी values लिखें, आप factorize function को use करके, पहले को खाली चोड़ दें, दूसरा 0, यह इस तरीके से लगा दें, तो यह convert हो जाएगा, तो इस तरीके से भी आप hot encoding बहुत easily कर सकते हैं, अब इसी को use करते हुए, अगर आप किसी और column को भी convert करना चाहें, you can do that, लेकिन बेहतर यह होगा कि आप इसको अपने तरीके से देखते रहें, ठीक है, हमने अब आगे जो tip देखनी है, let me see, यहां पे जो हमारी 22 number tip है, that is called transpose-avide data frame, ठीक है, तो आपने transpose कैसे करना है, किसी भी एक data frame को, transpose क्या होता है, कि rows को columns के अंदर convert कर देना, columns को rows के अंदर, ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, import, libraries import, libraries import करेंगे, import numpy as np, और import pandas as pd, pd, इसको करेंगे, ठीक है, करने के बाद, हम एक निया data set बनाएंगे, creating a new data frame, बोल देते हैं, कैसे बनाना है, let's see, यहीं पे बनाते है, basically हमने क्या करना है, जनाब, हमने, df बनाना है, is equal to, pd.dataframe, इसको बनाने के बाद, इसके अंदर, हमने लिखना है, np.rant, random बनानी है, हमने तो इसमेट आस रेंट लिखेंगे, और 200, by 25 का एक बनाएंगे, and then, column, is equal to, इसके अंदर, लिस्ट कर देंगे, इस तरीके से, a, b, c, d, e, f, g, h, i, d, k, l, m, n, p, k, r, c, u, v, x, y, z, ठीक है, सभी को लिस्ट कर दिया, और यहां पे, इसका data frame बन गया, हमारे पास, 200, by, कितने का, यह देखिएगा, यहां पे, हमने, z नहीं लिखना, यह क्यों नहीं बन रहा, और सॉरी, यहां पे, random, dot, rand है, ठीक है, तो यहां पे, आप देखें, जी, के यह हमारे पास, एक, column बन गया, ठीक है, और सॉरी, data frame बन गया, 25, by, 5, यहां पे show हो रही है, क्योंकि हमारा जो है, वो data frame, 222, by, 25 का है, अब इसको अगर आपने, transpose करना है, for example, यह, 10, पहली रोज को मैं, transfer, transpose करता हूँ, तो आप देखिएगा, यह सारे column जो है, a, b, c, d, ऐसे आजाएगा, और 0, 1, 2, ऐसे आजाएगा, let's see, same formula, यह वला, head वला, इसको copy किया, यहां पे paste किया, dot t लिखना है, सिर्फ, यह ले, transpose हो गया, ठीक हो गया, data सारा आपका, एक second के अंदर, transpose हो गया, अगर मैं यहां पे लिखू, df.describe, ठीक है, describe function लगाया, तो यह count, mean और सारे आ जाते हैं, तो मेरे पास यहां पे a से लेके 25 तक हैं values, और यहां पे सिर्फ 8 है, तो बहतर यह नहीं होगा, मैं 8 को columns में ले जाँ, और a से 25 तक नीचे इस तरीके से ले आँ, इस वज़ए से हम transpose use करते हैं, ठीक है जी, यह देखें, अब ज्यादा प्यारा लग रहा है, फॉर एक्जेमपल, यह यह वला एक data set था, और यहां पे df.describe करने के बाद, dot t, यह वला ज्यादा प्यारा है, आप देखें, इसको पढ़ने के लिए हमें इस तरीके से जाना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन इसको बढ़ने के लिए हम उपर से नीचे move कर सकते हैं, तो यह ज्यादा easy होता है, क्योंकि हमारी जो understanding है, वो इस तरीके से बेहतर होते हैं, हमारी एक आँख के अंदर बिल्कुल कम move किया बगार सारा कुछ आ जाता है, लेकिन यहां पे हमें ऐसे move करना पड़ता है बार बार, तो इस तरीके से हम transpose कर लेते हैं अपने data को, ठीक हो गया, अब इस data को transpose करने के फाइदे ये हैं, कि आप different किसम के data sets आगे save कर सकते हैं, अब अगर आप transpose करने के बाद यहां पे 2CSV या कुछ करेंगे तो यह data आपका transpose find में, जो है वो save भी हो जाएगा, तो अक्स applies करके आप इस तरीके से save कर सकते हैं, ठीक हो गया जी, तो transpose बहुत ज्यादा use होता है, अब यहां पे अगली जो tip है हमारे पास, उसमें हम actually 23 number tip के अंदर, यहां पे 23 number tip के अंदर हम क्या करेंगे, reshaping data, frame, एक data frame को reshape करेंगे, कैसे reshape करेंगे, for example, हमारे पास एक data frame है, distance का, ठीक है, या इसको हम बोलते हैं, फासला, उर्दु में लिखते हैं, तो फासले को, हम मेरे पास एक, यह data frame बन रहा है, ठीक है, इसको हम देखते हैं, फासला dot, add भी कर लिया, तो यह देखें, मैंने एक data frame बनाया, जिसके अंदर, 1, 2, 3, 4, 5, 100 से इतना ले लिया, यह दूसरी value ली, और यह इतने number दे दिये, यह तीसरी ली और इतने number दे दिये, फिर पहले को zip कह दिया, column को, दूसरे को factory कह दिया, तीसरे को warehouse, चोथे को retail कह दिया, अब अगर इस तरह का data set हो, ठीक है, तो हमने इसको, wide format को reshape कैसे करना है, ठीक है, long format में, wide format यह वाली थी, और long यह वाली है, अक्सर ऐसे होता है, कि data frame को हम transpose भी कर देना, तो उसका वो मज़ा नहीं रहता, transpose तो हो गया है, लेकिन आप देखें कि zip भी साथ आगी है, factory भी साथ आगया, warehouse भी साथ, यह सारा कुछ एक row में आगया, तो basically हमने ऐसे थोड़ी नहीं करना होता है, हमने तो चाहना है, कि एक में zip आजाए, और दूसरे में variable आजाए, factory, warehouse, retail, इस तरीके से, तो फिर हो, for example, मैं यह चाहरा हूँ, कि हमारा data set जो है ना, वो कुछ इस तरीके से बने, ठीक है, इसको f2 बोल देते हैं, या फासला 2 is equal to, मैं चाहतो मेरा data set इस तरीके से बने, यह देखें, मतलब यह, कि पहली हो user id, like यह वाली जो है user id, 1, 2, 0, 1, 2, यह सारी, ठीक है, दूसरा zip आज आजा है, warehouse है, retail है, factory है, तो इस तरीके से, यह हमारे पास, तीन चीज़ें हमारे पास आजाएं, और column हमारा, जो है, वो long format में चला जाए, wide गया था, मैंने आपको दिखाया, for example, transpose से पहले जो था, अगर इसको मैं comment out करूं, तो यह हमारे पास था, zip, factory, warehouse, retail, अब हमने क्या क कर दिया है, ठीक है, और यहाँ पर user id दे दिया है, start में, user id जो है, वो index ही कहलाती है, तो इसको हम change कर सकते हैं, अब अगर हमने इसको long format में करना है, तो क्या करेंगे हम, फासला, dot, melt, melt करना है, मतलब लंबी को छोटी में कर देना है, ठीक है, तो अभी इसके आगे हमारे पास, id, underscore where's, यह मुझे copilot सारा कुछ बता रहे हैं, but I will write down by my own, इसको हम कर देंगे, zip के अंदर, ठीक है जी, कॉमा, यहाँ पर, where, underscore name, variance name इसको बोलते है, इसको हम कर देंगे, location type, और तीसरा है, जी, हमारा, comma, value name, इसको हम कर देंगे, distance, मतलब यह, कि वेर हाउस से, या किसी भी location से, zip की base पे, location type का, distance कितना है, ठीक है, अब देखें, same data है, यह वाला, इसको मैं अगर, फासला, यहाँ पर करूँ, तो यह देखें, यह हमारे पास, फासले का data था, ठीक है, हमने क्या किया है, इसको basically हमने इस तरीके से melt कर दी है, अब देखें क्या हुआ क्या है, location type, factory, warehouse, retail, यह तीनों, एक ही column में आ गए हैं, लेकिन यह इस तरीके से group हो गया है, उनका एक ही column के अंदर, जिसको हमने नाम दे दिया location type का, distance जो है, यह वाले, यह सारे फिरजारी बात है, उसके equally यहा melt करते हैं, melt करने का फाइदा यह होता है, कि जब आप plots बनाते हैं, तो आपने सिरफ यह लिखना है, hue is equal to location type, तो इसका plot अच्छा बन जाएगा, ठीक है, कैसे, अभी आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, for example, यहाँ पे मैं करता हूँ, sns.barplot, ठीक है, barplot x is equal to, y is equal to, and then that's it, तो आप देखेंगे, यहाँ पे एक barplot बनेगा, जो basically zip factory, what the heck is this, let me see, object is not callable, क्या हो रहा है, यहाँ पे कौन सा object not callable आ गया, x पे zip आ गया, y पे, i see, यह आप देखेगा, यहाँ से, इसके अंदर कोई category नहीं है, मैं यहाँ पे आपको बना के दिखाता हूँ, आप फासले के अंदर, sns.barplot, फिर इसके अंदर x zip y is equal to fastla long, long format का, fastla underscore long, ठीक है, name fastla long is not defined, fastla long इसके अंदर कर दिया, यह ले, अब इसके अंदर क्या मसला रहा है, let me see, x is equal to, यहाँ पे fastla long head, यह आ रहा है जनाब, x is equal to location type हम कर लेते हैं, yes, location underscore type, और यहाँ पे y is equal to, हम कर लेते हैं, distance, ठीक है, यह फिर भी नहीं बन रहा, df data type, नुमेरिक टाइप है, let me see, यह क्या मसला कर रहा है, यहाँ पे हम करते हैं, fastla long.d types, तो यह असल में integer है, distance, यह object है, location type, ठीक हो गया, और zip भी object है, location type, distance, data, is equal to fastla long, output exists, this side limit, open the full in text editor, ठीक हो गया, data type, नुमेरिक data type है, और यहाँ पे size limit जो है, वो increase करनी है, none type, object is not callable, कौन सा object, none type object is not callable, data type, नुमेरिक data type, PLT dot, यहाँ पे पे इंपूर्ट, c bond as sns, sns.barplot, नहीं, नहीं बन रहा, को मसला आ रहा है, let me restart the kernel साफ, इसके उपर वाले सारे कर दें, run, थोड़ा time लगेगा, यह सारी चीज़े मैं run कर रहा हूँ, यहाँ पे, yes, तो kernel में मसला था, आप देखें कि यह हमारे पास इस तरीके से barplot बन गया है, अब इसमें हुआ क्या है, हमने location type जो है, इसको hue पे रख लिया है, हम यहाँ पे अगर, simply, फासला के उपर sns.barplot बनाते, तो कैसा बनता, for example, मैं यहाँ पे, इसको, फासला के एको रखता, location type की जगा पे, नहीं, अगर यहाँ से इसे उठा के, यह तो सही है, यह भी सही है, यहाँ पे, तो अगर हम इसको बनाते, फासला, location type, यहाँ पे hue में आगी, यह तो फासला long ही है ना, इसको मैं remove करता हूँ, यहाँ पे, फासला के बाद हम बना रहे थे, plot, यहाँ पे, sns.barplot, x is equal to zip, y is equal to distance, इसकी बजाए हम यहाँ पे लिखेंगे, factory, क्योंके यहाँ पे हमारे पास long format नहीं है, ठीक है, और यहाँ पे हम लिखते हैं, फासला, तो हुआ क्या है अब यहाँ पे, यह देखें, यह हमारे पास barplot बन गया, लेकिन अगर अगर अब हमने factory, warehouse और retail को y पे लिखना है, तो हम क्या करेंगे, basically, आप देखें जरा गोर से, तो हम यहाँ पे, यह वाला काम करके, comma, let's see, warehouse, comma, retail, यह ले, तो let's see, इसका क्या बनता है, तो basically, इसकी error आजाएगी, अगर हम इसको two dimension भी करते हैं, error में, तो भी हमारे पास नहीं बनेगा, क्योंकि, y हमारे पास इस तरीके से नहीं आ सकता, ठीक है, अगर हम यहाँ पे, control x करें, और यहाँ पे सिरफ factory ही करें, तो मेरे ख्याल से यह इस तरीके से आएगा, group bar plot बनाना है, तो आपको long format में convert करके, same उसको, एक hue के अंदर convert कर देना है, तो then you can see के इस तरीके से bar plot जो है, वो ऐसा बन जाता है, तो यह error जो resolve करने का तरीका है, यह मैंने आपको इस वज़ा से दिखाया यहाँ पे, मैं इस वीडियो को cut भी कर सकता, लेकिन मैं नहीं कर रहा, ताकि आपको error resolve करना, तरीके का पता चल जाए, और melt का function बहुत ही मुश्किल भी है, कभी कभी समझ नहीं आता, लेकिन अगर आपको समझ आ जाता है, then it's better कि आप किस तरीके से इसको समझ सकते हैं, ठीक है, melt का function बहुत ज़्यादा जगों पर यूज़ होता है, तो आपको यह आना भी चाहिए, इसके साथ ही हमारी tips and tricks जो हैं, यहां पर इस वीडियो का इस्तिताम होता है, नेक्स वीडियो में मिलते हैं, अपना ख्यार रखें, दौह में याद रखें, इन्शाला बहुत जल्द हम वापिस आके, दुबारा से से देखने वाले हैं, अल्ला नेके बार,